Good evening, good evening. Audio video सबको क्लियर आ रहा है क्या? ऑडियो वीडियो को कंफर्म कर दिए, स्टार्ट करें क्लास। ऑडियो वीडियो सबको क्लियर है, शुरू करें। तो थ्योरी हम लोग काफ़ी सब्जेक्ट्स कर चुके हैं अभी तक, तो उसमें C S I R, R O A R O जो भी स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, इसमें हम हिस्ट्री पढ़ चुके हैं, ज्योग्राफी पढ़ चुके हैं, पॉलिटी पढ़ चुके हैं। तो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी तीन ये हो गए, चौथा लाइफ साइंस, पांचवा फिजिक्स केमिस्ट्री, छठा जीके करंट अफेयर इंक्लूडिंग कुछ इकोनॉमी का एरिया छः, आईसीटी सात, एनवायरनमेंट आठ। तो आठ सब्जेक्ट हम ये वाले कवर कर चुके हैं, history, polity, geography, life science, physics chemistry, GK current affair including economy का कुछ पार्ट, छह हो गए, सात एनवायरनमेंट, आठ आईसीटी। तो जीएस जो माना जाता है बेसिकली ये आठ सब्जेक्ट हैं, ठीक है। ये हमें ये आठ सब्जेक्ट जीएस जो कॉमन एरिया सब एग्जाम में आता है। सीएसआईआर में इसके अलावा जो कुछ टॉपिक जोड़ा है Ethics और मैनेजमेंट प्रिंसिपल डिसीजन मेकिंग वाला, वो एरिया थोड़ा सा अलग है, ठीक है। तो वो सब्जेक्ट वीडियो आपको मिले हैं, कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस वगैरह मैंने सीएसआईआर वालों को अलग से दिए हुए हैं। Ethics वाला जो पोर्शन है और मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स और डिसीजन मेकिंग, ये वाला जो एरिया आपका है उसके वीडियो लेक्चर, कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस वगैरह हमने आपको दिया हुआ है और उसमें कुछ डाटा हमें ऐड करना जो मैंने बोला हुआ है आपसे, ठीक है। अभी मैं क्या करूंगा, जो कॉमन सब्जेक्ट हैं, जो मैंने जीएस के कोर आठ सब्जेक्ट बोले, जो कॉमन जीएस सब में आता है, वो वाले जो एट एरिया हैं, अभी जो क्वेश्चन प्रैक्टिस हम आज से शुरू करेंगे, आने वाले कुछ दिन तक उन एरियाज को कवर करेंगे। आने वाले कुछ टाइम में उन एरियाज को पहले हम कवर करेंगे जो कॉमन सब्जेक्ट्स हैं। और सीएसआईआर के तीन टॉपिक जो अलग से हैं उसका फोल्डर उनके कोर्स में बना हुआ है, उसमें क्वेश्चंस भी डाले हुए हैं और पीडीएफ अगर नोट्स भी पड़े हुए हैं, वो अलग एरिया है, उसमें कुछ टॉपिक अभी हमें ऐड करना है, ठीक है। UPPSC AE Hindi is not enough, Vipin क्या लिख रहे हैं? हिंदी कुछ अब अपडेट होगा, जैसे कुछ पीडीएफ आज अपलोड होंगी और नेक्स्ट वन वीक में कुछ लेक्चर भी आपको और दिखेंगे। सत्रह लेक्चर हिंदी के पहले से पड़े हुए हैं, कुछ लेक्चर अभी अपलोड होंगे, पीडीएफ भी आज दो तीन अपलोड करूंगा मैं। कुंदन CGPDTM, अब ये सब चीजें अलग रखें, CGPDTM वगैरह को फिलहाल अभी क्वेश्चन प्रैक्टिस हम शुरू कर रहे हैं। सीएसआईआर के लिए स्पेशली मैं बोल रहा हूँ, उनके तीन टॉपिक जो अलग हैं वो अपने फोल्डर में Ethics, मैनेजमेंट प्रिंसिपल वाला टॉपिक देखें, उसमें उनके लेक्चर, पीडीएफ, क्वेश्चंस उसमें डले हुए हैं, ठीक है। उनमें कुछ टॉपिक ऐड करना है, वो मैंने बोला हुआ है, उस पर वर्क कर रहा हूं मैं, जैसे वो रेडी होगा वो एक्स्ट्रा टॉपिक आपको मिल जाएंगे। उससे पहले काफी सारा सिलेबस आपका कवर्ड है, वो रेडी करिए।
वन बाय वन पहले हम क्वेश्चन देखें। क्वेश्चन प्रैक्टिस जो मैं शुरू कर रहा हूं अभी, अभी जो मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस शुरू करूंगा वो आपका SSC JE, CGL, CSIR, RO ARO, Uttarakhand PSC, इन सब के लिए कॉमन है। आईबी का जो एग्जाम होना है, जनरल जीएस जो बाकी सब में आता है, सबके लिए कॉमन है। स्टेट पीसीएस, उन सबके लिए कॉमन, ठीक है। वन बाय वन जरा देखें, और जो जो क्वेश्चन मैं जिस क्लास में कराऊंगा उनकी पीडीएफ सेम डे आपके फोल्डर में अपलोड कर देंगे, तो क्वेश्चन लिखने की जरूरत नहीं है। जो जो क्वेश्चन मैं कराऊंगा जिस दिन, वो सेम डे फोल्डर बनाकर आपको अपलोड हो जाएगी आपके कोर्स में, वहां से आप देख लेना। क्वेश्चन लिखने की जरूरत नहीं है, बस सीधे सीधे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और कोशिश करें जो पढ़ चुके हैं उसको रिकॉल करने की, रिवीजन करने की, ठीक है। एक और चीज, यूपीएससी के कई सारे पेपर, यूपीएससी अब मैंने आप लोगों के फोल्डर में आप देखोगे कई बच्चे कह रहे थे सर क्वेश्चन प्रैक्टिस कहाँ से करें, कौन सी बुकलेट ले लें, तो किताबों में गलतियां बहुत होती हैं। तो मैंने कल क्या किया है, आप लोगों के फोल्डर में सीएसआईआर वालों में भी, पीसीएस वालों में भी, जेई और सीजीएल वालों में भी, उत्तराखंड वाले में भी, जो जो कोर्स आरोहण पे हैं उनके फोल्डर में मैंने कल कई सारे क्वेश्चन डलवाए हैं। उसमें एसएससी जेई के सॉल्व पेपर हैं, सीजीएल के पेपर हैं, स्टेट पीसीएस के पेपर हैं, सिविल सर्विसेज के पेपर हैं विद आंसर की। सिविल सर्विसेज में देखोगे पेपर भी है, उसके नीचे ऑफिशियल आंसर की भी यूपीएससी वाली है। तो जिसको जिस लेवल पे तैयारी करनी हो, जिसको बिल्कुल बेसिक बेसिक पढ़ना हो वो जनरल पेपर देख ले, हाई फाई क्वेश्चन लगाने हो यूपीएससी देख ले। तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चन पेपर सबके फोल्डर में डलवा दिए हैं। जो आपका सीजीएल वाला है, उसके अलावा उत्तराखंड वाले हैं, सीएसआईआर है, आरओ एआरओ है, स्टेट पीसीएस है, उसके अलावा एनडीए, सीडीएस, सीएपीएफ के पेपर डलवा दिए हैं। कई सारे पेपर विद आंसर की हैं उसके अंदर। तो क्वेश्चन लगाने के लिए कोई लोकल बुकलेट जिसमें गलतियां बहुत मिले, उससे अच्छा है क्वेश्चन हम भी करवा रहे हैं और कई सारे पेपर आपको दे भी दिए हैं। कई सारे क्वेश्चन तो मैं क्लास में कराऊंगा, क्वेश्चन अब लंबा चलेगा, कई सारे पेपर मैं सॉल्व कराऊंगा, उसके साथ साथ पेपर आपके फोल्डर में भी डाल दिए, किसी को और स्पीड से लगाना है वो भी देख सकता है, आंसर की भी साथ में दी है, ठीक है। इससे ज्यादा क्वेश्चन तो मुझे नहीं लगता जरूरत पड़ेगी आपको। क्वेश्चन के लिए जो लोग डिमांड कर रहे थे और क्वेश्चन प्रैक्टिस कहाँ से करें, तो इससे ज्यादा जरूरत किसी को है तो बताए। बहुत सारे पेपर पड़े हुए हैं, NDA, CDS, CAPF, SSC JE, CGL, civil services, state PCS सब डलवा रखे हैं। उसके अलावा जो मैंने अपने क्वेश्चन बना के दिए हैं वो आरोहन पे जो टेस्ट सीरीज कराई थी उसके क्वेश्चन वो भी दे दिए। तो मुझे नहीं लगता इससे ज्यादा क्वेश्चन की जरूरत पड़ेगी आपको, बहुत पेपर है। और सबसे बड़ी बात है उनके आंसर की वगैरह भी साथ में है, कई पेपर सॉल्व भी हैं, कईयों के आंसर की भी है और क्लास में डिस्कस भी करेंगे, काफी सारे पेपर हम डिस्कस भी करेंगे। तो क्वेश्चन प्रैक्टिस, सब्जेक्ट पढ़ते जाइए, पेपर लगाते जाइए, सिंपल। पर यह है कि क्वेश्चन लगाना एंजॉय तब करोगे जब थ्योरी तैयार होगा। पढ़ा तो हमने पूरी मेहनत से दिया है, पर आप कितना पढ़ पाए हैं। और जिनका कोई सब्जेक्ट रह गया हो, कम से कम अपने अपने सब्जेक्ट के क्वेश्चन अटेम्प्ट जरूर करो। कोई पॉलिटी पढ़ चुका है तो पॉलिटी का क्वेश्चन आए वो ट्राई करे, कोई तीन सब्जेक्ट पढ़ चुका है तो कम से कम वो तीन के क्वेश्चन पे अटेम्प्ट करे, ठीक है।
तो बिना एक भी मिनट वेस्ट किए क्वेश्चन शुरू करें। सबसे पहला क्वेश्चन, किसको कहा जाता है lungs of the planet earth? और हाल फिलहाल में ये एरिया बहुत न्यूज में भी रहा, lungs of the planet earth इसलिए क्योंकि बहुत बड़ा फॉरेस्ट कवर है अर्थ पे, बहुत बड़ा फॉरेस्ट कवर, तेजी से इसको खत्म किया जा रहा है डेवलपमेंट के नाम पर, और ये 20% से ज्यादा, लगभग 21% के आसपास अर्थ की ऑक्सीजन सप्लाई प्रोड्यूस करता है, लगभग 20% से भी ज्यादा अर्थ की ऑक्सीजन सप्लाई को पूरा करता है, और लगातार इसको डेवलपमेंट के नाम पे काटा जा रहा है, जिस वजह से दुनिया में एक क्रिटिसिज्म भी हो रहा है इस कंट्री का। ये बात, ये बात हो रही है ब्राजील की। ब्राजील ऐसा कर रहा था, हाल फिलहाल में न्यूज में था। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, Amazon rain forest, Amazon rain forest. अब देखो ये क्वेश्चन मैंने पूछा, lungs of the planet earth किसको कहते हैं? Amazon rain forest. एक क्वेश्चन यूपीएससी ने बना दिया कि अगर Amazon lungs of the planet earth है तो फिर किडनी ऑफ द अर्थ किसको कहेंगे? यूपीएससी वाले पेपर में सॉल्व करवाया था मैंने, सिविल्स का पेपर जब लगाएंगे तो बताऊंगा अभी मैं। वेटलैंड्स वगैरह एनवायरनमेंट में आपको पढ़ा रखे हैं, उनका क्या मतलब होता है। तो ऐसे ही क्वेश्चन कनेक्ट करके बन जाता है, ठीक है, पर बेसिक्स पता होने चाहिए, बेसिक आइडिया होना चाहिए। एनवायरनमेंट बता रखा है मैंने, वेटलैंड को किडनी कहेंगे क्योंकि फिल्ट्रेशन का काम करता है वो, पढ़ाया वो क्वेश्चन है। गुड, इसका मतलब काफी लोग जो है ठीक से एनवायरनमेंट वगैरह पढ़ चुके हैं, वेरी गुड। तो lungs of the planet earth, ये बात हो रही है अमेज़न रेन फॉरेस्ट। अमेज़न वर्ल्ड की सबसे बड़ी रिवर वॉल्यूम में कई देशों से गुजरती है। अमेज़न वर्ल्ड की सबसे बड़ी रिवर वॉल्यूम में, लेंथ नहीं बोल रहा हूं मैं, लेंथ में सबसे लंबी रिवर है नाइल। नाइल सबसे लंबी, सूडान और इजिप्ट वो कवर करती है। नाइल रिवर कहां पर गिरती है जाकर ये बताइए, मेरा अगला क्वेश्चन ये है आपसे। नाइल रिवर, व्हाइट नाइल और ब्लू नाइल दो स्ट्रीम है, दोनों से मिलकर बनती है। सूडान के बाद वो इजिप्ट में एंटर करती है, उसके बाद वो कहां पर जाकर गिरती है? इजिप्ट के ऊपर नॉर्दर्न साइड में कौन सा एरिया है वो मैप में? इजिप्ट के ऊपर नॉर्दर्न साइड में क्या पड़ता है? Very good Saloni, Mediterranean Sea, भूमध्य सागर। भूमध्य सागर के ऊपर विंटर के समय, जब हमारे यहाँ विंटर होता है, एक फिनोमेना होता है जिसकी वजह से हमारे यहाँ नॉर्थ इंडिया में बारिश होती है। उस फिनोमेना का क्या नाम है? मेडिटेरेनियन सी का जो क्षेत्र है, भूमध्य सागर का जो एरिया है, उसके ऊपर एक फिनोमेना होता है जो नॉर्दर्न इंडिया में विंटर में रेन कराता है। उस फिनोमेना को क्या कहा जाता है? और वो मेडिटेरेनियन सी के ऊपर ही बनता है। Very good Saloni, western disturbance, Neeraj का भी आंसर सही है। पश्चिमी गड़बड़ी, एल नीनो नहीं बच्चे, एल नीनो नहीं, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, पश्चिमी गड़बड़ी भूमध्य सागर के ऊपर फॉर्म होता है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, और उस समय विंड का डायरेक्शन ऐसा होता है जो नॉर्दर्न इंडिया की तरफ वो विंड आती हैं और नॉर्थ इंडिया में सर्दियों में बारिश होती है। उसका कारण है भूमध्य सागर के ऊपर होने वाला वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, पश्चिमी गड़बड़ी। अब मेरा अगला सवाल है इसी पर, साउथ इंडिया में विंटर रेन होता है, उसका क्या कारण है?
तमिलनाडु वगैरह में अब सर्दियों में साउथ इंडिया में बारिश होती है। नॉर्थ इंडिया में विंटर में रेन का कारण है मेडिटेरेनियन सी पर होने वाला वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, जबकि साउथ इंडिया में विंटर में रेन का कारण होता है नॉर्थ ईस्ट मानसून का रिट्रीट करना, उसकी वापसी करना। मानसून इंडिया में दो तरह से एंटर करता है, साउथ वेस्ट, नॉर्थ ईस्ट। ज्यादा इंडिया में रेन कराता है साउथ वेस्ट। नॉर्थ ईस्ट वाला जो मानसून है जब वो रिट्रीट करता है, जब उसकी वापसी होती है, वापसी के समय वो विंटर रेन कराता है साउथ इंडिया में। अब थ्योरी अगर कंसेप्ट पढ़ रखा है तो आप आसानी से विजुअलाइज कर पा रहे होंगे कि नॉर्थ ईस्ट मानसून जब वापस आता है तो बे ऑफ बंगाल से गुजरता है, दोबारा वाटर पिक कर लेता है और तमिलनाडु वगैरह में विंटर में रेन कराता है। तो नॉर्थ इंडिया में सर्दियों में बारिश का कारण है भूमध्य सागर पे होने वाला वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, और साउथ इंडिया में विंटर में रेन का कारण है नॉर्थ ईस्ट मानसून की retreating. South west monsoon retreating के समय बारिश नहीं कराता क्योंकि वापसी में वो ड्राई होता है। साउथ वेस्ट मानसून वापसी में, वापसी के समय, रिट्रीट करने के समय बारिश नहीं करता क्योंकि वापसी में ड्राई होता है। आते समय ये बहुत बारिश कराता है। इंडिया में मेन जो बारिश का कारण है सबसे ज्यादा हिस्से में वो साउथ वेस्ट मानसून है, पर आते समय रिट्रीट के समय ये ड्राई होता है, सूखा होता है, जबकि नॉर्थ ईस्ट मानसून रिट्रीट करते समय बे ऑफ बंगाल पर से आता है, दोबारा इसको वाटर मिल जाता है और विंटर में आते आते साउथ इंडिया में बारिश कराता है। तो बहुत आता है क्वेश्चन हर एग्जाम में, नॉर्थ इंडिया में विंटर रेन, मेडिटेरेनियन सी का वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, खत्म हो गई बात। साउथ इंडिया में विंटर में रेन, उसका कारण है नॉर्थ ईस्ट मानसून का रिट्रीट करना, वापसी करना। क्लियर हो गई बात। तो अमेज़न रेन फॉरेस्ट का जिक्र हमने यहाँ पर किया। तो नाइल रिवर जो है वो जाकर कहाँ गिरती है? भूमध्य सागर में गिरती है, मेडिटेरेनियन सी में गिरती है। अदन की खाड़ी देखो लगातार न्यूज में है अभी, सुरक्षा का एक बड़ा खतरा है, लुटेरे वहां पर घात लगाए बैठे रहते हैं, शिप वगैरह जाते हैं उन पर हमला कर देते हैं। तो गल्फ की खाड़ी, Red Sea, Mediterranean Sea, Suez Canal, Africa का मैप आपको याद आ रहा होगा, लगातार अफ्रीका न्यूज में है। और यूपीएससी के लिए भी अफ्रीका बहुत इंपॉर्टेंट है। कहाँ कहाँ भुखमरी है, अकाल फैला है, कहाँ कहाँ पे सिविल वॉर चल रही है, इंटरनल कंफ्लिक्ट है, कहाँ पर ये लुटेरे बड़े एक्टिव हैं, वहां से क्वेश्चन बहुत आते हैं अफ्रीका से, करंट में भी और ज्योग्राफी वगैरह में भी, एनवायरनमेंट के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो पहला क्वेश्चन अमेज़न रेन फॉरेस्ट। तो क्वेश्चन जब हम करेंगे तो क्वेश्चन का मतलब सिर्फ ये एबीसीडी बताना नहीं है, क्वेश्चन का मतलब है कई सारी चीजें आपको रिकॉल हो पाए, क्योंकि आपको बार बार डर रहता है सर मैंने पढ़ा तो मैं भूल रहा हूँ, कैसे भूल जाओगे, मेरा पढ़ाया हुआ है, इतनी आसानी से नहीं भूल जाओगे। अपने से भी रिवीजन करनी है और क्वेश्चन के माध्यम से कई चीजें रिकॉल में कराऊंगा साथ साथ।
सारे टॉपिक तो क्लास के साथ नहीं हो सकते, पर रिवीजन इससे भी होगी और आप अपने से भी रिवाइज करोगे, दोनों मिलकर याद हो जाएगा, भूलोगे नहीं। और मैंने पढ़ाया इस तरीके से, जब आंख बंद करके याद करोगे डाटा सब याद आता जाएगा। पहली बार पढ़ने में लगता है, टेक्निकल पढ़े हो, कुछ भी पढ़े हो, पहली बार पढ़ने में लगता है भूल ना जाऊं, क्योंकि नई चीज है, वो आपने जीवन में कभी भी कुछ पढ़ा होगा, एक बार में याद नहीं होता, दूसरी तीसरी बार में जाकर आप बिल्कुल कंफर्टेबल हो जाते हैं। मुद्दा यह है कि प्रॉपर पढ़ाया गया है कि नहीं, सही तरीके से पढ़ाया गया है कि नहीं, आपको पढ़ाते समय सब समझ में आया है कि नहीं। ठीक, अगला क्वेश्चन, सन का एनर्जी, सन के अंदर the source of solar energy is the process of, सूर्य के अंदर एनर्जी का सोर्स क्या है, कौन सी प्रोसेस है? अब आप कहेंगे सर ये तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, बताइए आंसर पहले आप बताइए। सूर्य के अंदर एनर्जी किस कारण से है कि इतनी ज्यादा जो उसमें हीट, इतनी एनर्जी आ रही, किससे आ रही है? फिशन या फ्यूजन? फिशन आंसर सही है, फ्यूजन आंसर सही है? आंसर होगा nuclear fusion. Nuclear fusion. Fusion की रिएक्शन में जैसे कि ये रिएक्शन है, प्रोटियम और ट्रिटियम, ये मिला दो तो क्या बन जाएगा, हीलियम टू फोर, हीलियम टू फोर। एक और रिएक्शन मैंने बताई थी, ड्यूटेरियम ट्रिटियम मिलाओगे तब भी बनेगा यही हीलियम। हाइड्रोजन वन टू और वन थ्री भी कर दोगे तब भी यही बनेगा हीलियम। फ्यूजन का मतलब है ये दो न्यूक्लियाई का मर्जर होना, इन दोनों का मर्जर होना, फ्यूज करना, फ्यूज करना मतलब मिल जाना। तो फ्यूजन प्रोसेस जो है, ये फ्यूजन दिख रहा है, दोनों चीजें मर्ज कर रही हैं, ये हो रहा है फ्यूजन, फ्यूजन। और फ्यूजन प्रोसेस इसके अलावा कहां पर देखने को मिलती है? एक तो आपको सन के अंदर जो एनर्जी है वो फ्यूजन के कारण है। दूसरा एग्जाम्पल फ्यूजन का मैंने एक और बताया था, वो कहां पर? हाइड्रोजन बॉम्ब के अंदर भी यही प्रक्रिया होती है फ्यूजन। हाइड्रोजन बॉम्ब के अंदर भी यही प्रोसेस होता है फ्यूजन का। हाइड्रोजन बॉम्ब में भी यही प्रोसेस होता है फ्यूजन। तो सोलर एनर्जी, सोलर एनर्जी और हाइड्रोजन बॉम्ब दोनों में ही होती है फ्यूजन प्रोसेस। आंसर होगा न्यूक्लियर फ्यूजन। अब मेरा एक क्वेश्चन है सोलोनी, आप बताओ हाइड्रोजन बॉम्ब का इन्वेंटर कौन था? इन्वेंटर का नाम, हाइड्रोजन बॉम्ब इन्वेंट किया जिसने, पढ़ाया हुआ है मैंने।
हाइड्रोजन बॉम्ब इन्वेंट किसने किया था? वेरी गुड अम्यूश, थोड़ा सा याद आगे बताओ, एडवर्ड के बाद कुछ था? Teller, very good, Edward Teller. Roentgen नहीं, रोएंटजन ने तो एक्सरे मशीन बनाई थी सलोनी, x ray, x ray machine William Roentgen था। हाइड्रोजन बॉम्ब वाले का नाम था एडवर्ड टेलर। और न्यूक्लियर बॉम्ब, न्यूक्लियर में वो न्यूट्रॉन बम वाला, न्यूक्लियर में ओपनहाइमर की बात नहीं कर रहा हूं, एक वो न्यूट्रॉन बम भी बना था ना, फिर से बोल रहा हूं सुनो, x ray William Roentgen, x ray William Roentgen और हाइड्रोजन बॉम्ब एडवर्ड टेलर। और एक मैंने बोला था न्यूट्रॉन बम, न्यूक्लियर बॉम्ब नहीं बोल रहा हूं, न्यूक्लियर वाला तो ओपनहाइमर था, न्यूट्रॉन बम। सी से कुछ नाम बताया था, सैमुअल कोहेन, बिल्कुल सही एपीएस, सैमुअल कोहेन, करेक्ट। तो हाइड्रोजन बॉम्ब का इन्वेंटर एडवर्ड टेलर, इसका इन्वेंटर था एडवर्ड टेलर। प्रोजेक्ट मैनहट्टन किसके बारे में था? न्यूक्लियर बॉम्ब के बारे में, जिसको रॉबर्ट ओपनहाइमर और उनकी टीम ने बनाया था। प्रोजेक्ट मैनहट्टन क्या था? वो न्यूक्लियर बॉम्ब के बारे में था जो ओपनहाइमर उसकी टीम ने डेवलप किया था। उसका नाम था प्रोजेक्ट मैनहट्टन, ये नाम था। इसमें इन्होंने बनाया था nuclear bomb. Nuclear bomb, nuclear bomb किस सिद्धांत पर काम करता है? तो ये तो रॉबर्ट जे ओपनहाइमर ये डेवलप किया था, रॉबर्ट जे ओपनहाइमर। अब थ्योरी तो दोबारा नहीं लिखोगे ना, पढ़ा चुका हूं सारा ये, दोबारा थ्योरी तो नहीं लिखना है ना, इकट्ठे लिंक करके मैं कई सारी चीजें बताना चाह रहा हूं। तो मैनहट्टन न्यूक्लियर बॉम्ब ओपनहाइमर की टीम रॉबर्ट जे ओपनहाइमर उन्होंने बनाया था। इसमें जो जापान पे बम गिरे थे 6 अगस्त और 9 अगस्त को, अगला सवाल ये है, हिरोशिमा, जापान के दो बड़े इंडस्ट्रियल सेंटर, 6 अगस्त को गिराया था बम हिरोशिमा पर, 9 अगस्त को बम गिराया था नागासाकी पर। दोनों के कोड नेम बताइए। 6 अगस्त और 9 अगस्त को बम गिराए गए थे, 6 अगस्त वाले का कोड नेम और 9 अगस्त वाले का कोड नेम, बोलो जरा आंसर। 6 अगस्त 9 अगस्त, छोटा बच्चा पहले आया, मोटा आदमी बाद में आया, तो पहले वाला था लिटिल बॉय, दूसरा था fat man, little boy fat man, correct. उसके अलावा न्यूक्लियर संबंधित बहुत चर्चा की थी हमने, आईएईए क्या होता है, आईएईए के बारे में बताया था, nuclear nuclear NPT, nuclear proliferation treaty क्या कहती है, उसके अलावा एनएसजी का क्या काम होता है, वस्सेनार अरेंजमेंट क्या है, साथ में फिर हमने आपको ऑस्ट्रेलिया ग्रुप के बारे में बताया था, एक ग्रुप एमटीसीआर बताया था, मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रेजिम, किस किस में इंडिया है किस में नहीं है, चार ग्रुप बताए थे। चार ग्रुप में हमने बोला था एनएसजी, ऑस्ट्रेलिया ग्रुप, अब यूपीएससी का क्वेश्चन बन गया एनएसजी, वस्सेनार अरेंजमेंट, NSG, Wassenaar, Australia group, NSG, Wassenaar, Australia group और एमटीसीआर, इन चारों में से इंडिया किसमें मेंबर है, किसमें नहीं है? एनएसजी में इंडिया नहीं है। एनएसजी है nuclear supplier group, NSG commando में समझ लेना, nuclear security, national security guard की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ये है, अ, न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप। एनएसजी में इंडिया नहीं है, वस्सेनार में है, ऑस्ट्रेलिया ग्रुप में है, एमटीसीआर में है, एनएसजी में नहीं है, बाकी तीनों में है। MTCR missile technology control regime, जो लोग पढ़ चुके हैं वो चीजें रिकॉल हो रही होंगी उनको, ठीक है। वस्सेनार ग्रुप का क्या पर्पस है? वस्सेनार अरेंजमेंट रोक लगाता है किस पर? डुअल यूज गुड्स, ऐसे गुड्स जो पीसफुल पर्पस में भी यूज होते हो और वेपन में भी यूज होते हो। डुअल यूज गुड्स, ऐसी चीजें जिनका दोहरा इस्तेमाल होता हो, उन पर रोक लगाता है वस्सेनार अरेंजमेंट। और Australia group chemical and biological weapon पर, केमिकल बायोलॉजिकल वेपन पे लगाम लगाना। और MTCR missile technology control regime, ऐसा कोई ड्रोन मतलब यूएवी अनमैन्ड एरियल व्हीकल, या ऐसा कोई रॉकेट या ऐसी कोई मिसाइल जो, अ, 300 किलोमीटर से ऊपर जाती हो या 500 किलोग्राम से ज्यादा पेलोड ले जाता हो, उस पर रोक लगाने के लिए उससे कम कम रेंज रखनी, एमटीसीआर। तो क्वेश्चन हो गया, सोलर एनर्जी का सोर्स मेनली क्या है? सोलर एनर्जी का सोर्स है न्यूक्लियर फ्यूजन। इंडिया ने जो सोलर मिशन लॉन्च किया था हाल ही में, उसका क्या नाम है? इंडिया ने जो सोलर मिशन लॉन्च किया था हाल ही में, उसका नाम Aditya L one, Aditya L one, Aditya L one. Project director वगैरह भी बताए थे मैंने, साइंटिस्टों के नाम भी बताए थे चंद्रयान में, आदित्य एल वन में, कुछ याद वाद है? आदित्य एल वन में बताया था प्रोजेक्ट से जुड़ी कोई महिला का नाम? तो इसरो का सोलर मिशन आदित्य एल वन, कुछ साइंटिस्ट का नाम बताया था इससे जुड़ा। Very good Amyush, Nigar Shaji, Nigar Shaji correct, Nigar Shaji, ये करंट का क्वेश्चन हो गया। अब इसमें बताना है करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट बताएं। दो स्टेटमेंट हैं, क्या क्या सही है। ट्रॉपिकल क्षेत्र में, ट्रॉपिकल क्षेत्र का मतलब हो गया ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच की अर्थ, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, इसको ट्रॉपिकल बेल्ट बोलते हैं। मतलब 23 and half degree north 23 and half degree north से 23 एंड हाफ डिग्री साउथ के बीच, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच का एरिया ट्रॉपिकल एरिया। इक्वेटर भी ट्रॉपिकल बेल्ट में ही पड़ता है। ये इक्वेटर है जीरो डिग्री, विषुवत रेखा, ये भी ट्रॉपिकल बेल्ट के अंदर ही है। तो ट्रॉपिकल बेल्ट में सनलाइट अच्छा खासा मिलता है, टेम्परेचर मॉडरेट होता है, फॉरेस्ट वगैरह काफी हैं, बीमारियां भी बहुत हैं। क्वेश्चन ये है कि ट्रॉपिकल क्षेत्र में जीका वायरस डिजीज वही मॉस्किटो जिम्मेदार होता है जो डेंगू कराता है, वही मॉस्किटो जीका बीमारी कराता है जो डेंगू भी कराने के लिए जिम्मेदार है, और जीका वायरस सेक्सुअली ट्रांसमिट हो सकता है। इसमें क्या सही क्या गलत बोलो जरा। One only, two only, both, none. One only, two only, both, none. क्या सही क्या गलत? वही मॉस्किटो जिम्मेदार है जो डेंगू के लिए है और सेक्सुअल ट्रांसमिशन हो सकता है। पहला सही, दूसरा सही, दोनों सही, दोनों गलत। देखो समझ लो जरा जीका। एक मॉस्किटो है Aedes aegypti, Aedes aegypti, life science में बता चुका हूं मैं। जीका फॉरेस्ट के नाम से जीका वर्ड आया, युगांडा में शुरुआत हुई, ये सब बताया हुआ है। एडिस एजिप्टी मॉस्किटो है, ये चार तरह की बीमारियां कराता है, चार अलग अलग वायरस कैरी कर सकता है। Dengue, chikungunya, yellow fever, dengue, chikungunya, yellow fever and Zika. ये चार तरह के वायरस, अलग अलग वायरस कैरी कर सकता है। हर मच्छर हर वायरस को वायरस को कैरी नहीं कर सकता। और मॉस्किटो में भी फीमेल मॉस्किटो कैरी कर सकते हैं, ये कैरियर होते हैं, इनके अंदर वायरस नहीं होता, ये कैपेबल होते हैं कुछ तरह के ऑर्गेनिज्म को कैरी करने के लिए। पहली बात, क्या हर मॉस्किटो कैरियर की तरह एक्ट करता है? नहीं, कुछ मॉस्किटो बीमारियां कराने के लिए जिम्मेदार हैं और कुछ मॉस्किटो में भी फीमेल मॉस्किटो जिम्मेदार हैं। जैसे कि एडिस एजिप्टी वाला जो मॉस्किटो, फीमेल मॉस्किटो है, वो चार अलग अलग तरह के वायरस को कैरी करने में कैपेबल है। अगर डेंगू वायरस को कैरी करेगा, जिसको काटेगा उसमें वायरस को ड्रॉप कर देगा, डेंगू हो जाएगा। चिकनगुनिया वाला वायरस पहुंचा देगा, चिकनगुनिया। जो वाला वायरस बॉडी में ड्रॉप करेगा वो बीमारी हो जाएगी। डेंगू को तो हम ब्रेकबोन फीवर के नाम से भी जानते हैं। डेंगू को एक और नाम से जाना जाता है ब्रेकबोन फीवर। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम डेंगू में क्या है? प्लेटलेट्स बहुत कम हो जाते हैं, प्लेटलेट्स बहुत कम हो जाते हैं, प्लेटलेट्स बहुत कम हो जाते हैं। प्लेटलेट्स का ही दूसरा नाम क्या होता है? थ्रोम्बोसाइट्स।
ब्लड के अंदर चार कंपोनेंट होते हैं, RBC, WBC, platelet, plasma. RBC को कहते हैं एरिथ्रोसाइट, डब्ल्यूबीसी को कहते हैं ल्यूकोसाइट, प्लेटलेट को कहते हैं थ्रोम्बोसाइट, और चौथा होता है प्लाज्मा, वो फ्लूइड जिसके अंदर तीनों तैरते हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स। तो डेंगू प्लेटलेट्स को बहुत अफेक्ट करता है, बहुत घटा देता है। डेंगू के लिए जो दुनिया की पहली वैक्सीन बनाई गई उसका नाम भी क्या है? डेंगवैक्सिया। पढ़ाया था ये सब लाइफ साइंस में। डेंगू की जो वैक्सीन भी पहली बनाई गई उसका नाम डेंगवैक्सिया। तो यही मॉस्किटो है जो देखो एक डेंगू भी करा रहा है और ये चारों अलग अलग वायरस हैं। माइक्रो ऑर्गेनिज्म इनमें कौन है? प्रोटोजोआ है कि बैक्टीरिया है कि वायरस है, चारों अलग अलग तरीके के वायरस हैं। तो डेंगू जो मॉस्किटो करा रहा है वही जीका भी करा रहा है। डेंगू इसमें से जानलेवा बीमारी है, बाकी तीनों में डेथ केसेस आपको बहुत कम मिलेंगे। डेंगू में डेथ केसेस होते हैं, बाकी तीनों में डेथ केसेस आपको कम मिलेंगे। जीका <coughs> सॉरी जीका कोई जानलेवा बीमारी नहीं है, डेथ केसेस आपको जीका में कम दिखेंगे। जीका की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, बच्चा जब पैदा होगा उसका हेड बहुत छोटा होता है, उस सिचुएशन को कहते हैं माइक्रोसिफेली। और जीका की प्रॉब्लम क्या है? सेक्सुअली ये वायरस ट्रांसमिट कर जाता है। अकेली मॉस्किटो वाली बीमारी है जीका वायरस जो सेक्सुअली ट्रांसमिट होता है। प्रेग्नेंट वीमेन से बच्चे को भी ट्रांसफर होता है। एडल्ट को अगर जीका हो रहा है तो प्रॉब्लम नहीं है, कुछ दिन में वो ठीक हो जाएगा चिकनगुनिया की तरह। पर जीका के अंदर प्रॉब्लम क्या है, इसमें प्रेग्नेंट वीमेन को जीका हुआ, उससे जो बच्चा पैदा होगा उसके अंदर चांस है कि एक प्रॉब्लम हो जाएगी माइक्रोसिफेली। माइक्रो का मतलब छोटा, सिफेली उसका स्कल, सिर। तो बच्चा जब पैदा होगा पूरी बॉडी नॉर्मल, बस हेड जो है बहुत छोटा। तो अभी शुरू में दिक्कत तो नहीं है, पर जब वो बच्चा ग्रो करेगा तो ब्रेन को भी जगह चाहिए ग्रो करने के लिए, और स्कल छोटा है। तो जब स्कल छोटा है और उसके अंदर ब्रेन को ग्रो करने की जगह चाहिए तो ब्रेन क्या होगा, आगे जाके डैमेज हो जाएगा। तो आगे जाके उस बच्चे को रिस्क है माइक्रोसेफेली के कारण कि हेड उसका छोटा है, हेड ब्रेन उसका डैमेज होने का खतरा हो जाएगा आगे के लिए। ये है जीका में। एडल्ट को जीका हो तो कोई ज्यादा डेथ केसेस वगैरह आप इसमें नहीं सुनोगे, डेंगू में होते हैं, जीका में कम है। और माइक्रोसेफेली प्रेग्नेंट वीमेन से बच्चे को अगर जीका हो रहा है तो बच्चे का स्कल बहुत छोटा होगा, ब्रेन को ग्रो करने की जगह नहीं मिल रही, ब्रेन डैमेज का खतरा, ब्रेन डैमेज का रिस्क रहेगा इसमें, ठीक है। सॉइल हेल्थ कार्ड बहुत पुरानी स्कीम है ये। सॉइल हेल्थ कार्ड गवर्नमेंट ने प्रोग्राम चलाया था कि सॉइल की टेस्टिंग वगैरह कर पाएं और फार्मर को इन्फॉर्म किया जाए कि आपकी सॉइल की क्वालिटी किस तरह की क्रॉप के लिए सूटेबल है।
Soil health card, soil की टेस्टिंग करके बताया जाए फार्मर को कि किस तरह की क्रॉप आपकी सॉइल पे चल पाएगी, कौन नहीं चल पाएगी। जैसे यूपी वगैरह में गन्ना किसानों को एक बड़ी परेशानी क्या हो गई है, जिस सॉइल पे जितना शुगर केन वो उगाते थे उसी सॉइल पर जितना प्रोडक्शन उनको मिलता था आज उतना प्रोडक्शन नहीं मिलता। रीजन क्या है? Over use of chemical fertiliser. Chemical fertiliser डाल डाल के सॉइल की फर्टिलिटी हो गई कम। अब और ज्यादा केमिकल फर्टिलाइजर डाल रहे हैं तो प्रोडक्शन उनको ज्यादा नहीं मिल रहा। तो सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम का पॉइंट ही यही है कि टेस्टिंग की जाए और फार्मर को इन्फॉर्म किया जाए किस सॉइल, किस सॉइल की कंडीशन क्या है, किस तरह की क्रॉप उगाओगे तो प्रोडक्शन मिलेगा और किसमें आपको नुकसान हो जाएगा। उसको इन्फॉर्म करना, सॉइल की टेस्टिंग करके उसको जानकारी देना। तो सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम का उद्देश्य है कल्टीवेबल एरिया को एक्सपेंड करना। एक्सपेंड कैसे हो जाएगा? एरिया एक्सपेंड थोड़ी हो जाएगा। उनको बताना कि आपकी सॉइल की हालत क्या है और क्या उगाओ क्या नहीं उगाओ। Enabling the banks to assess the quantum of loan to be granted to farmer. Farmer को बैंक लोन वगैरह संबंधित बात है, बकवास। Checking the over use of fertiliser in farmland, ये बात सही है। फर्टिलाइजर का, केमिकल फर्टिलाइजर का क्या ज्यादा यूज हुआ है फार्मलैंड में और सॉइल की स्थिति को जानना, थर्ड वाला पॉइंट सही है। फर्टिलाइजर ज्यादा इस्तेमाल के कारण सॉइल की क्या स्थिति हो गई है, फार्मर को ये इन्फॉर्म करना, फार्मर को इसी चीज की जानकारी देना। तो ये हो गया three only. Over use of chemical जो है फार्म में उसकी जानकारी देना, सॉइल टेस्टिंग करके फार्मर को इन्फॉर्म करना क्या उगाओ और क्या नहीं उगाओ। 2019 की फॉरेस्ट रिपोर्ट, अब तो इसके बाद का भी डाटा आ चुका है, ये 19 वाली है, मैंने आपको लेटेस्ट वाली भी पढ़ा रखी है। Maximum forest cover state wise तो हर बार एमपी ही है। मैक्सिमम फॉरेस्ट कवर 19 की रिपोर्ट हो, 21 की रिपोर्ट हो, हर बार टॉप पर मध्य प्रदेश ही है टोटल फॉरेस्ट कवर में। इसमें तो कोई दिमाग लगाना नहीं, चाहे 19 की रिपोर्ट हो चाहे लेटेस्ट वाली हो। परसेंटेज फॉरेस्ट कवर में स्टेट हमारा कौन सबसे ऊपर है? अब अगला क्वेश्चन, अब मैं टोटल फॉरेस्ट कवर नहीं पूछ रहा हूं, मैं आपसे पूछ रहा हूं परसेंटेज फॉरेस्ट कवर के मामले में हमारा कौन सा स्टेट सबसे ऊपर। स्टेट पूछ रहा हूं, यूटी नहीं, सलोनी यूटी नहीं पूछ रहा हूं मैं, स्टेट पूछ रहा हूं, कौन सा स्टेट परसेंटेज फॉरेस्ट में सबसे ऊपर है। मतलब जितना बड़ा वो स्टेट है उसका मैक्सिमम परसेंटेज फॉरेस्ट है। परसेंटेज में एमपी नहीं है, एमपी तो टोटल फॉरेस्ट एरिया में नंबर वन है। परसेंटेज फॉरेस्ट कवर में कौन सबसे ऊपर है, ये सवाल है। स्टेट जिसका परसेंटेज फॉरेस्ट कवर सबसे ज्यादा हो, मिजोरम। और यूटी की अगर बात करें, लक्षद्वीप, लक्षद्वीप लगातार न्यूज में भी है अभी, और लक्षद्वीप के बारे में बहुत जानकारी मैंने दी है आपको। बंगाराम आइलैंड, अगट्टी, मिनिकॉय, लक्षद्वीप सब बताया हुआ ज्योग्राफी के बारे में। यूपीएससी में इस बार क्वेश्चन बनेगा लक्षद्वीप की ज्योग्राफी पर बनेगा, लक्षद्वीप की ज्योग्राफी पे बन सकता है या लक्षद्वीप भारत में किस तरह से जुड़ा है उस पर बन सकता है।
और किस तरह का आइलैंड है? कोरल आइलैंड है लक्षद्वीप। क्वेश्चन आएगा इस बार इस पर, यूपीएससी पूछेगा। अगला पॉइंट, आयुष्मान भारत योजना, इनमें से क्या बात सही है? ये हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है केंद्र सरकार। पहले आप बताओ जरा, तीन स्टेटमेंट हैं इसमें, पहले ये दोनों पढ़ लो। आयुष्मान भारत योजना के बारे में क्या बात सही है? इसको जन आरोग्य योजना भी कहते हैं, नेशनल हेल्थ प्रोटेक्शन मिशन भी है, आयुष्मान भारत भी है। कब शुरू हुई थी, कहां से शुरू हुई थी, सब बातें हो रखी हैं। सिर्फ हमें ये बताइए, ये दुनिया का सबसे बड़ा government funded health care programme है। दुनिया का सबसे बड़ा government funded health care programme है, जिसमें गवर्नमेंट ने कहा कि 10 करोड़ लोगों को, 10 करोड़ लोगों को, 10 करोड़ लोगों को कौन? बीपीएल वाले, 10 करोड़ लोगों को, बीपीएल फैमिलीज को 5 lakh rupee, 5 lakh rupee health insurance per year दिया जाए। यही बताया था ना, ध्यान देना स्कीम पे। जन आरोग्य योजना या आयुष्मान भारत 10 करोड़ गरीब परिवारों को 5 लाख रुपए का health insurance per annum annually दिया जाएगा। फैमिली में कितने लोग हैं उससे कोई मतलब नहीं, कितने भी हों, कितनी एज के हैं उससे भी कोई दिक्कत नहीं, कितनी भी एज के हों, हम तो पर फैमिली 5 लाख रुपए का हेल्थ इंश्योरेंस देंगे उनको। जैसे यूज, चाहे एक ही पर्सन पे पूरा यूज हो जाए, चाहे पूरी फैमिली मिलकर यूज कर ले। कितनी एज के हैं हमें कोई मतलब नहीं, आ, कितने लोग हैं उससे कोई मतलब नहीं, इस पर कोई अपर लिमिट नहीं है। 10 करोड़ गरीब परिवारों को दिया जाएगा 5 लाख रुपए का एनुअली हेल्थ इंश्योरेंस, वो जैसे मर्जी उसको यूज करे फैमिली। और जो भी हॉस्पिटल्स वगैरह पैनल पे होंगे सब इसमें कवर्ड होंगे, कुछ प्राइवेट भी होंगे, गवर्नमेंट तो है ही। इतने तक का इलाज जो है वो फ्री रहेगा। इसमें प्री एग्जिस्टिंग बीमारी है तो भी कवर्ड है, और ये बनने के बाद कोई बीमारी है तो भी कवर्ड है। एम्बुलेंस वगैरह का जो खर्चा आपका लगेगा उसमें वो भी गवर्नमेंट कह रही है हम वो भी पे करेंगे। तो एक कंप्रहेंसिव हेल्थ प्लान है गवर्नमेंट का, बड़ी योजना है। ओबामा केयर एक चला करता था अमेरिका में, ठीक है, और यहाँ पर इसको मोदी केयर नाम दिया गया क्योंकि पीएम मोदी गवर्नमेंट जो है उनका प्रोग्राम है। ये गवर्नमेंट फंडेड दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ स्कीम है आयुष्मान भारत, इसलिए एग्जाम का क्वेश्चन है। रांची झारखंड से शुरुआत की गई थी। तो इसमें दो पार्ट हैं, एक पार्ट तो है जिसमें हेल्थ इंश्योरेंस दिया जाएगा और दूसरा पार्ट है 1.5 लाख से ऊपर हेल्थ केयर और वेलनेस सेंटर भारत में बनाए जाएं। 1.5 लाख से ऊपर हेल्थ केयर और वेलनेस सेंटर भारत में तैयार किए जाएं, दूसरा पार्ट इसका ये है। तो Ayushman Bharat insurance scheme, health insurance scheme, ये बात सही है। इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री इंप्लीमेंट कर रही है, बकवास, कोई मतलब ही नहीं। इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री क्या मतलब, हेल्थ मिनिस्ट्री होगा ना।
और तीसरा, स्कीम के दो पार्ट हैं, अभी मैंने बताया, एक पार्ट जिसमें इंश्योरेंस देना और दूसरा पार्ट जिसमें इंडिया के अंदर डेढ़ लाख से ज्यादा हेल्थ केयर वेलनेस सेंटर बनाना। तो तीसरा पॉइंट जो है ये भी सही है, वन एंड थ्री करेक्ट है इसमें। स्कीम के दो पोर्शन है, हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाना और जन आरोग्य योजना से पांच लाख का इंश्योरेंस मिलना। तो आंसर हो जाएगा वन एंड थ्री। टू नहीं होगा क्योंकि हेल्थ मिनिस्ट्री होता तो बात सही होती, एनवायरमेंट मिनिस्ट्री पॉइंट गलत है। वन एंड थ्री। सत्यमेव जयते एक हजार बार आ चुका है क्वेश्चन। तो उपनिषद वगैरह तो मैंने कई सारे बताए थे, अतिथि देवो भव कहाँ से लिया गया, यम और नचिकेता की स्टोरी कहाँ दी है, हिस्ट्री में सब बताया हुआ है। ये ये सब क्वेश्चन बहुत पूछता है। वसुधैव कुटुंबकम कहाँ से आया, ठीक, ये सब बताए। क्वेश्चन ये है सत्यमेव जयते, ये बहुत बार आता है क्वेश्चन। सत्यमेव जयते किसमें, ये सबको मालूम है, मुंडक उपनिषद, सबको पता है, ये मुंडक उपनिषद आंसर होगा, मुंडका उपनिषद। अब मेरा एक क्वेश्चन आपसे ये है, आश्रम सिस्टम वाला जो कंसेप्ट है हिस्ट्री में पढ़ाया था मैंने, जरा क्वेश्चन बताओ, कौन से उपनिषद में आश्रम सिस्टम का जिक्र है? आश्रम सिस्टम का मतलब लाइफ के फोर स्टेजेस, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, वो जो तीन चार स्टेजेस हैं वो कौन से वाले उपनिषद में दिया हुआ है? ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, ये सब जो चार स्टेजेस दी हैं लाइफ के, किसमें दिया है? वेरी गुड दीपक, जबाला उपनिषद। आश्रम सिस्टम का जिक्र है जबाला उपनिषद, जबाला उपनिषद। एक मैंने आपको बताया था नदी सूक्त, नदी सूक्त, नदी सूक्त में क्या था? नदी सूक्त में किस ऋषि के बारे में जानकारी है? नदी सूक्त में किस नदी के बारे में जानकारी है? कि दो नदियां हैं, दो नदियों से उनका संवाद, दो नदियां बताई थी, दो नदियों से उनका संवाद, किसकी कहानी थी? नदी सूक्त, याद है किसी को? पीसीएस का क्वेश्चन भी है। नदी सूक्त किस ऋषि का संवाद है दो नदियों से? ऋग्वेद में है ये, सतलुज और दो नदियां सचिन, ब्यास, वेरी गुड। ब्यास का वैदिक नेम विपाशा, सतलज का वैदिक नेम शतुद्री, और ऋषि कौन थे? विश्वामित्र। नदी सूक्त जो है विश्वामित्र का संवाद दो, दो नदियों से ऋग्वेद में दिया है। बुद्धिज्म में निर्वाणा, निर्वाणा का क्या कंसेप्ट है? बुद्धिज्म में एक तो मैंने आपको बुद्ध का कंसेप्ट बताया था जो हिनयान बुद्धिज्म बेसिकली है। बुद्ध जब थे तब तो हिनयान महायान नहीं था, ओरिजिनल बुद्ध की जो टीचिंग्स हैं वो हिनयान वाली हैं, हिनयान जो फॉलोअर मानते हैं। बाद में बुद्धिज्म में इन्होंने चेंजेस ले आए, एक बोधिसत्व का कंसेप्ट आया। बोधिसत्व हिनयान में है कि महायान में है?
बुद्धिज्म के जो दो फॉर्म हैं, एक हिनयान एक महायान। ओरिजिनल बुद्धिज्म को मानने वाले हिनयान कि बुद्ध ने जो कहा एज इट इज मानना, मूर्ति पूजा ना करना। बोधिसत्व का जो कंसेप्ट है वो हिनयान में है कि महायान में है? वो है महायान में। और बोधिसत्व का क्या काम था कि खाली मुझे मोक्ष मिल जाए ये मेरा मोटिव नहीं है, मैं गुरु हूं, मैं ध्यान करूंगा, मैं मेडिटेशन करूंगा और मैं सबको मोक्ष दिलाना, ग्रुप साल्वेशन, सबको मोक्ष मिले। बोधिसत्व वो लोग थे। बोधिसत्व में कौन-कौन लोग रहे हैं, कुछ मैंने एग्जाम्पल भी आपको बताए थे वहां पर। बोधिसत्व से क्वेश्चन आता है, वेरी गुड। कम्युनिटी की हेल्प करना, वो महायान बुद्धिज्म है। और एक तीसरा बुद्धिज्म फॉर्म जो बाद में जाके फ्लरिश हुआ था, बाद में ग्रो किया था, जिसको बंगाल के जो पाल थे, पाल लोगों का पैटर्नेज मिला, सपोर्ट मिला था, वो बुद्धिज्म फॉर्म कौन सी थी और उसका मेन सेंटर कौन सा था, जहां पे तंत्र मंत्र जादू टोना इस तरह की चीजें भी बुद्धिज्म की जो है ये वाली फॉर्म। तीसरी फॉर्म कौन सी है हिनयान महायान के अलावा जो बाद में आई? तीसरी फॉर्म का नाम बताइए। वज्रयान। वज्रयान, वज्रयान का main centre Vikramshila, Vikramshila Bihar. Vajrayana Buddhism का main centre Vikramshila Bihar, correct. तेज हो गए तुम लोग अब। तो बुद्धिज्म में निर्वाणा, भाई अलग-अलग धर्मों में इसको अलग-अलग बोला गया है। मोक्ष कह लो, निर्वाण कह लो, जो मर्जी नाम दे दो आप, उसके स्टेज का मतलब क्या होता है? निर्वाणा या मोक्ष से हमारा मतलब क्या है, हम कहना क्या चाह रहे हैं उसके बारे में बताओ जरा। निर्वाणा की बात कर लें या मोक्ष की बात कर लें, वो बेसिकली क्या स्थिति है? कुछ कह रहे हैं ए, कुछ कह रहे हैं सी। मोक्ष का मतलब है सांसारिक दुखों से मुक्त हो जाना, बार-बार जन्म मरण के चक्र से मुक्त हो जाना, एक ऐसी स्थिति जहां आप किसी दुख वगैरह में इन्वॉल्व नहीं हो, मतलब state of bliss and rest. अब उसके बाद कोई दोबारा जो जीने का चक्र है वो सब में चक्कर में नहीं पड़ना, बार-बार जीवन मृत्यु का चक्र जो है उसमें नहीं उलझना, उससे फ्री हो जाना। तो state of bliss and rest, nirvana का अर्थ है state of bliss and rest. Buddhism में निर्वाणा का मतलब है एक आनंद की स्थिति हो जाना, ये बार-बार चक्र से निकल जाना। कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से मनी विड्रॉ करने के लिए किससे, किसका अप्रूवल लगता है? सीएफआई से मनी विड्रॉल के लिए किससे अप्रूवल लगता है? डायरेक्ट क्वेश्चन है बिल्कुल। किसके अप्रूवल से सीएफआई से आप मनी विड्रॉ कर सकते हैं? गवर्नमेंट मतलब विड्रॉ करती है, आपसे मतलब मेरा गवर्नमेंट से है। कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से मनी विड्रॉल के लिए किसका अप्रूवल लगता है?
Parliament of India, parliament के अप्रूवल से। कौन इसमें से एक फंडामेंटल ड्यूटी नहीं है? टोटल टेन ड्यूटी ली गई थी, यूएसएसआर से कंसेप्ट लिया गया था फंडामेंटल ड्यूटी का। फंडामेंटल ड्यूटी का कंसेप्ट यूएसएसआर से लिया गया था। टेन ड्यूटी शुरू में डाली गई थी, बाद में एक ड्यूटी ऐड की गई थी। किस अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा फंडामेंटल ड्यूटी को संविधान में जोड़ा गया, जरा वो बताओ। अमेंडमेंट एक्ट कौन सा है जिससे फंडामेंटल ड्यूटी लाया गया? ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशन जब बना था तब फंडामेंटल ड्यूटी कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं थी, अमेंडमेंट के द्वारा इनको कॉन्स्टिट्यूशन में जोड़ा गया था। फंडामेंटल ड्यूटी का कंसेप्ट यूएसएसआर से लिया गया था। आज यूएसएसआर नहीं है, स्प्लिट हो चुका है पंद्रह देशों में, जिनमें सबसे बड़ा कंट्री रशिया। तो किस अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा फंडामेंटल ड्यूटी लाया गया था? टेन ड्यूटी जोड़ी गई थी, बाद में 86 अमेंडमेंट 2002 के द्वारा 11 नंबर ड्यूटी को भी जोड़ा गया था कि हर पेरेंट्स की जिम्मेदारी है कि अपने बच्चे को स्कूल भेजें। ग्यारहवीं ड्यूटी ये है। टेन ड्यूटी शुरू में थी, forty second amendment act 1976, correct. Forty second constitutional amendment act 1976, इससे फंडामेंटल ड्यूटी जोड़ी गई थी, पर टेन ड्यूटी शुरू में जोड़ी गई। बाद में जब 86 अमेंडमेंट एक्ट किया गया, 86 अमेंडमेंट एक्ट 2002 जब किया गया तो एक और ड्यूटी जोड़ी गई। एक तो फंडामेंटल राइट जुड़ा था 21 कैपिटल ए कि हर बच्चे को प्राइमरी एजुकेशन मिले, उसका फंडामेंटल राइट है, और ड्यूटी जोड़ दी गई कि उसके पेरेंट्स की जिम्मेदारी है स्कूल भेजे। फंडामेंटल राइट जुड़ गया कि हर बच्चे का अधिकार है प्राइमरी एजुकेशन मिले, और ड्यूटी जुड़ गई कि उसके पेरेंट्स की जिम्मेदारी है उसको स्कूल भेजें। तो 86 अमेंडमेंट 2002, तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के द्वारा फंडामेंटल ड्यूटी आया था। वोट डालना पब्लिक इलेक्शन में फंडामेंटल ड्यूटी में नहीं आता, ये फंडामेंटल ड्यूटी में नहीं है। Scientific temper, public property safeguard, constitution और उसके आइडियाज का रिस्पेक्ट करना, ये सब तो फंडामेंटल ड्यूटी ही है। Prime Minister of India at the time of his appointment, क्या सही होगा पीएम के बारे में? पहले आप देख लो क्या है question. PM at the time of his appointment, PM के अपॉइंटमेंट के बारे में क्या बात सही? पहले तीन पढ़ लो फिर चौथा एक और। प्राइम मिनिस्टर जब उनका अपॉइंटमेंट हो तो क्या होना चाहिए? वो लोकसभा के सदस्य होने चाहिए जब उनको पीएम बनाया जाए, वो दोनों में से किसी एक हाउस के मेंबर होने चाहिए। जरूरी नहीं है कि वो हाउस के मेंबर हों, पर लोकसभा के मेंबर उनको छह महीने के अंदर बनना होगा। और एक कहता है कि किसी हाउस के मेंबर ना हो भले, छह महीने के अंदर दोनों में से किसी एक हाउस में होना होगा। चारों में से क्या बात सही है? ध्यान से पढ़िएगा स्टेटमेंट, हड़बड़ी नहीं। ऑप्शन दो बार रीड करना चाहिए, जल्दबाजी नहीं।
CGPDTM प्री में तो आरोहन के बहुत बच्चे सेलेक्ट हो गए, प्री में बच्चे काफ़ी निकल गए हैं, फाइनल में भी काफ़ी सिलेक्शन होंगे, क्योंकि मेंस जब हो जाएगा इंटरव्यू के लिए पर्सनली फिर मैं गाइड करूंगा। CGPDTM के सिलेक्शन बहुत रहेंगे और सारे एग्जाम में अच्छा रहेगा। सीधी सी बात है भाई, जो पढ़ाया जा रहा है वो कर रहे हो कि नहीं। अब कई बच्चे देखो आप लोग ग्रुप में देख रहे होगे कितने अच्छे आंसर कर रहे हैं, जो पूछ रहा हूँ सब बता रहे हैं, आप ही के बैच के हैं, तो जो पढ़ेगा उसको क्यों नहीं होगा भाई। टीचर सबको बराबर पढ़ा रहा है, क्यों ऐसा है कि कोई आंसर कर पा रहा है कोई बिल्कुल नहीं कर पा रहा, कोई बोर लग रहा होगा, किसी को एक भी क्वेश्चन में हवा नहीं लग रही होगी। तो दो ही चीजें हो सकती हैं, टीचर के पढ़ाने में कमी है या आपके पढ़ने में कमी है, क्योंकि आप ही के साथ के लोग आंसर कर रहे हो और आप नहीं कर रहे हो। तो अपना सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन जरूरी है करना, क्योंकि ज्यादा ध्यान इसी पे रहता है, सर सिलेबस पूरा होगा कि नहीं, सिलेबस तो हो गया, क्वेश्चन सब्जेक्ट तो हो गए इतने सारे पूरे। कई लोगों की आदत है सिलेबस पूरा होगा, सिलेबस तो हो गया पूरा, सिलेबस बड़ी बात नहीं कंप्लीट करना, सिलेबस हो गया, अब हम क्वेश्चंस पर भी आ गए, क्वेश्चन लगातार चलेंगे कई दिन तक, इतने क्वेश्चन करा दूंगा कि जितने पेपर आपको दिए लगभग सारे पेपर सॉल्व करा दूंगा यहाँ, क्वेश्चन भी खूब हो जाएंगे, पर मुद्दा फिर वहीं का वहीं आएगा, सब्जेक्ट पूरे किए कि नहीं। और कंपटीशन जिस तरह का है, सब्जेक्ट छोड़ना अफोर्ड नहीं कर सकते आप, किस एग्जाम से किस सब्जेक्ट से ज्यादा पूछ बैठेगा आपको पता ही नहीं, तो सिलेबस नहीं छोड़ सकते। और अगर मुझे मान लो 4 महीने लगे हैं पूरे सब्जेक्ट को कवर करने में, जबकि 2 ही घंटे 3 घंटे क्लास हुई होगी, तो उतने टाइम में, और अगर आप 6 घंटे 8 घंटे पढ़ते हो तो आपको 3 महीने में तैयार हो जाना चाहिए सब्जेक्ट। मतलब सारे ये सब्जेक्ट जो मैंने कराए हैं 4-5 महीने मैंने सारे कराए हैं, तो आपको अगर ज़्यादा पढ़ रहे हो तो 3 महीने में हो जाना चाहिए रेडी। और कई बच्चे ऑलरेडी जुड़े हुए हैं अगस्त से, सितंबर से, तो कईयों का तैयार हो भी गया होगा। प्राइम मिनिस्टर या कोई भी मिनिस्टर बनाया जा सकता है, कोई भी मंत्री बनाना हो या पीएम बनाना हो, 6 महीने का समय होता है। आज वो लोकसभा राज्यसभा का सदस्य ना भी हो, मनमोहन सिंह का एग्जाम्पल भी दिया था मैंने, जब आप उसको पीएम या कोई मंत्री बना रहे हैं, स्मृति ईरानी, अरुण जेटली, मनमोहन सिंह, कई एग्जाम्पल दिए थे मैंने। तो आज जिसको आप प्रधानमंत्री या कोई मंत्री बना रहे हैं वो लोकसभा राज्यसभा दोनों में ना हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, पर आज आपने उसको मंत्री बना दिया, 6 महीने के अंदर उसको एक ना एक हाउस में आना पड़ेगा। 6 मंथ का समय होता है, उसको लोकसभा या राज्यसभा किसी एक हाउस में आना पड़ेगा, नहीं तो वो 6 मंथ के ऊपर कंटिन्यू नहीं कर सकता। सीएम का भी एग्जाम्पल दिया था मैंने, जैसा हम सेंटर में पढ़ते हैं उसी का इक्विवेलेंट स्टेट में होता है, ऐसे ही समझाया था। तो स्टेट में सीएम के केस में यही बात, या स्टेट में कोई मंत्री बना रहे तो भी यही बात। तो सेंटर में आप पीएम बना रहे हो, कोई मंत्री बना रहे हो, या स्टेट में सीएम या कोई मंत्री बना रहे हो। अब कई स्टेट में तो एक ही हाउस है, 2 हाउस है ही नहीं, कई स्टेट में विधान परिषद नहीं है ना, विधान परिषद छह में ही है, बताया था। तो पॉइंट क्या है कि एक ना एक हाउस में उसको होना पड़ेगा, छह महीने का समय होता है, सिक्स मंथ में भी किसी हाउस में नहीं आया तो कंटिन्यू नहीं कर पाएगा। तो प्राइम मिनिस्टर अपॉइंटमेंट के समय पीएम बना दो आप उसको, वो किसी हाउस का मेंबर ना हो, सिक्स मंथ का समय होता है, उसको एक ना एक हाउस में आना पड़ेगा। Need not necessarily be a member of one of the house of the parliament but must become a member of one of the house within six month. एक ना एक हाउस में उसको सिक्स मंथ के अंदर आना पड़ेगा, ये मैंडेटरी है, नहीं तो इतने टाइम के बियॉन्ड वो कंटिन्यू नहीं कर सकता। और एक बात, ऐसा प्रधानमंत्री या ऐसा कोई मंत्री जो बन तो गया है मंत्री या प्रधानमंत्री, पर अभी वो मेंबर नहीं हुआ हाउस का, छह महीने उसको समय है, क्या बिल के ऊपर वो वोटिंग करता है? कुछ लोग मैंने बताए थे जो बिल के ऊपर वोट नहीं करते, हाउस में बैठे हैं पर वोट नहीं करते क्योंकि अभी वो मेंबर नहीं है। तो ऐसा कोई प्रधानमंत्री या ऐसा कोई मंत्री या स्टेट में ऐसा कोई सीएम या मंत्री जो हाउस का मेंबर नहीं बना अभी, सिक्स मंथ का टाइम उसके पास है और आज वो मेंबर नहीं बना है पर मंत्री बन गया है, तो वो बिल पर वोट नहीं करेगा जब तक वो हाउस का मेंबर नहीं हो जाएगा। जब वो मेंबर बनेगा तब वो उस हाउस की वोटिंग में पार्टिसिपेट करेगा। मंत्री के अलावा, प्रधानमंत्री के अलावा मैंने एक पर्सन और बताया था ऐसा जो हाउस में बैठ सकता है, अपनी बात को कह सकता है पर वोट नहीं कर सकता, लोकसभा राज्यसभा दोनों में बैठ सकता है, कौन है वो और किस आर्टिकल में उसका जिक्र है? प्रधानमंत्री मंत्री के अलावा एक और मैंने पर्सन बताया था, पोस्ट बताई थी, जो दोनों हाउस की कार्रवाई में भाग ले सकता है, अपनी बात को कह सकता है, can take part in proceeding of both the house, can speak also but can not vote. अरे अच्युत मिश्रा, ये लॉ मिनिस्टर उल्टा पुल्टा आंसर कर रहे हो, पढ़े वाले नहीं हो क्या तुम यार? अटॉर्नी जनरल आर्टिकल 76, अरे बेटा अटॉर्नी जनरल कॉपी में लाइन लिखी है as it is, article 76। Attorney general जो होता है सरकार का वकील होता है, लॉ मिनिस्टर बोल रहे हो तुम। आर्टिकल 76 अटॉर्नी जनरल, जिसको first law officer of the country कहते हैं। तो समझ आ गया? तो पीएम की बात क्लियर हो गई। अब आता है स्पीकर के बारे में, जरा बताओ स्पीकर के बारे में। जीती हुई पार्टी, उनके नंबर, उनके मेंबर ज्यादा होते हैं, उनके मेंबर ज्यादा होते हैं तो लोकसभा का जो चेयरमैन होता है उसको स्पीकर कहते हैं। लोकसभा के मेंबर अपने में से ही स्पीकर को चुनते हैं, तो लोकसभा में जितने लोग जीत के आए हैं उसमें रूलिंग पार्टी वाले भी होंगे, अपोजिशन भी होगा। तो ऑब्वियस सी बात है जिनके नंबर ज्यादा होंगे, जिनकी स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, जब वोटिंग की बात आएगी तो उन्हीं वाला मेंबर जीतेगा।
ओम बिरला भाजपा के तो थे, तो ओम बिरला को वोट पड़े, बीजेपी के नंबर ज्यादा थे, ओम बिरला बन गए। कल को कांग्रेस की सीटें लोकसभा में अगर ज्यादा होंगी तो वो वोट करेंगे तो उनका स्पीकर बन जाएगा। हालाँकि स्पीकर के बारे में कोई बाउंडेशन नहीं है कि वो स्पीकर बनने के बाद पार्टी छोड़े, पर ये कन्वेंशन चली आ रही है, प्रथा चली आ रही है कि स्पीकर जब स्पीकर बनता है तो वो अपनी पार्टी पोस्ट वगैरह से रिजाइन कर देता है, अपने आप को अनबायस्ड दिखाने के लिए, निष्पक्ष दिखाने के लिए। हालाँकि उस पर कोई बाउंडेशन नहीं है, पर वो ऐसा अक्सर कर देते हैं अपने आप को न्यूट्रल शो करने के लिए कि कहीं मुझे किसी पार्टी से जुड़ा हुआ ना माने, विपक्ष जो है ये एलिगेशन ना लगाए। हालाँकि उन पर ये बाउंडेशन नहीं है, ठीक है। तो अच्युत कह रहे हैं फर्स्ट लॉ ऑफिसर, हाँ तब ठीक है, तब तुम सही कह रहे हो, मेरे शब्द मैं वापस लेता हूं, इसका मतलब तुमने मेहनत से पढ़ रखा है। पर शब्द वापस कैसे <laughs> लिए जाते हैं जरा ये बता दो। कई बार डिबेट सुनते हैं ना, हाँ मैं अपने शब्द वापस लेता हूँ, अरे जो कह दिया कह दिया, वापस कैसे लिया जाता है। पर तुमने सही कहा था तो इसका मतलब तुम पढ़े हो मेहनत से, गुड। लोकसभा स्पीकर बताओ जरा। टीचर जब डांटे चुपचाप सुन लेना चाहिए, टीचर का काम है डांटना, बच्चे का काम है सुन लेना। और टीचर डांटता इसीलिए है, वही टीचर डांटता है जो कंसर्न होता है करियर को लेकर, जिसको मतलब नहीं वो क्यों डांटेगा। तो डांटा भी इसलिए जाता है ताकि तुम्हें याद रहे चीज कि सर ने देखो यहाँ मुझे बोला था और क्वेश्चन गलत ना हो। डांटने का मतलब इतना ही होता है, खासकर मेरे डांटने का, कि जहाँ पर मैं डांट रहा हूँ सिर्फ इसलिए कि वो पॉइंट याद रह जाए कि सर ने यहाँ पर ज्यादा एम्फेसिस दिया था। डांटने का मतलब एम्फेसिस है, ठीक। तो ये अपनी पोस्ट होल्ड करते हैं on the pleasure of president, मतलब प्रेसिडेंट के हिसाब से जब तक प्रेसिडेंट चाहेगा तब तक स्पीकर रहेंगे। On the pleasure of president ये होल्ड करते हैं, बकवास। प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट कई जगह चर्चा हुई थी जिसमें अटॉर्नी जनरल सर्व करता है on the pleasure of president. Attorney general वाले में देखोगे लाइन लिखी रहेगी प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट, स्पीकर वाले में नहीं, स्पीकर तो अपना टर्म पूरा करेगा, ठीक है। ये इलेक्शन के समय में किसी हाउस का मेंबर ना हो, इसको भी सिक्स मंथ का टाइम दिया जाता है। मतलब हम बाहर किसी बैठे व्यक्ति को भी स्पीकर बना सकते हैं कि मान लो तुम्हारी छुट्टी चल रही है, खाली बैठे हो, तुमको ही बुला के स्पीकर बना दिया, ये हो जाएगा क्या? ऐसा नहीं होगा, गलत। सिक्स मंथ से कोई मतलब नहीं है, किसी को भी स्पीकर नहीं बना सकते, उस हाउस का मेंबर ही स्पीकर बनेगा, लोकसभा के मेंबर में से ही स्पीकर बनेगा। तो लोकसभा के सदस्यों में जो जीत कर आया है वही बनेगा, ये नहीं बनेगा। सिक्स मंथ का कोई क्लॉज नहीं है। क्या राज्यसभा के अंदर भी ऐसा होता है कि जो सदस्य आए हैं उनमें से ही कोई चेयरमैन बनेगा राज्यसभा का? राज्यसभा में तो स्पीकर वर्ड नहीं यूज करते हम लोग, चेयरमैन बोलते हैं वहाँ।
लोकसभा में तो जो मेंबर जीत कर आए हैं उन्हीं में से एक को स्पीकर बनना है। क्या ये बात राज्यसभा में भी होती है? नहीं। राज्यसभा का चेयरमैन इंडिया का वाइस प्रेसिडेंट होता है, वो राज्यसभा के मेंबर में से नहीं आता है, वो इंडिया का वाइस प्रेसिडेंट, इंडिया का वाइस प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट के नाम पर उसके पास कोई काम नहीं है, उसके पास जो काम है राज्यसभा चेयरमैन के तौर पर है। वाइस प्रेसिडेंट के नाम पर वर्क ढूंढोगे आप, वाइस प्रेसिडेंट के नाम पे कोई काम नहीं, वाइस प्रेसिडेंट का काम राज्यसभा चेयरमैन के तौर पर है। ठीक है, तो सिक्स मंथ वाला क्लॉज ये लोकसभा में नहीं, इसमें स्पीकर वाले में नहीं चलता। स्पीकर तो वही बनेगा जो लोकसभा में आ गया है जीतकर, और जिसको वोट मिलेंगे ज्यादा वो बनेगा स्पीकर। स्पीकर को रिजाइन करना हो तो किसको रिजाइन करेगा? बोलो भाई, स्पीकर को रिजाइन करना है तो किसको रिजाइन करेगा? डिप्टी स्पीकर को। ये बात सही है। अगर स्पीकर रिजाइन करना चाहे तो रेजिग्नेशन लेटर देगा डिप्टी स्पीकर को, ये बात सही है। तो पहला वाला क्या कह रहा था? पहला कह रहा था प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट गलत, दूसरा भी गलत, तीसरा सही, थ्री ओनली, ये होगा three only. What will follow if a money bill is substantially amended by the Rajya Sabha? Rajya Sabha ने अगर मनी बिल पर अमेंडमेंट कर दिया है, एक तो पहले आर्टिकल बताओ, मनी बिल कौन सा आर्टिकल है? मनी बिल वाला जरा आर्टिकल बोलो, आर्टिकल नंबर बताओ, सीधा सीधा आर्टिकल भी पूछता है। 110, बहुत बढ़िया, गुड। अच्युत मिश्रा भी तेज हो गए अब। बताओ भाई, मनी बिल सब्सटेंशियली यदि राज्यसभा अमेंड करती है, आर्टिकल 110 में दिया है ये, ठीक। अब बताओ जरा, राज्यसभा अगर सब्सटेंशियली अमेंड कर दे मनी बिल को तो इनमें से क्या क्या हो सकता है? क्या बात सही है? राज्यसभा यदि सब्सटेंशियली अमेंड कर दे मनी बिल को, उस केस में क्या लोकसभा प्रोसीड कर जाएगा उस बिल के साथ, राज्यसभा की बात को मान भी सकता है, नहीं भी मान सकता है, ये लोकसभा के ऊपर है। बिल्कुल सही बात है। राज्यसभा, देखो मनी बिल हमेशा पहले आएगा लोकसभा में, बिल मनी बिल है या नहीं है स्पीकर का डिसीजन फाइनल होता है उसके ऊपर। स्पीकर का डिसीजन लोकसभा में फाइनल होगा, ये बिल मनी बिल है या नहीं। हमेशा लोकसभा में ही पहले इंट्रोड्यूस होगा, फिर राज्यसभा के पास जाएगा। राज्यसभा के पास 14 डेज का टाइम होता है, पढ़ो और पास करो। राज्यसभा मनी बिल को रिजेक्ट नहीं कर सकता।
मैक्सिमम वो सजेस्ट कर सकता है कि माई बाप हमारी ये रिकमेंडेशन सुन लो। अब माई बाप लोकसभा के ऊपर है, वो उस रिकमेंडेशन को माने या ना माने, राज्यसभा कुछ नहीं चेंज कर सकता। और लोकसभा के पास अगर भेजेगा भी राज्यसभा की रिकमेंडेशन देख लो, लोकसभा के ऊपर है, माने या ना माने, और दोबारा राज्यसभा के पास भेजने की भी जरूरत नहीं है लोकसभा को। लोकसभा ने अपने से पास किया, राज्यसभा को भेजा, 14 डेज में पढ़ो पास करो, राज्यसभा रिजेक्ट नहीं कर सकता मनी बिल को। अगर कोई रिकमेंडेशन देता भी है कि हमें लग रहा है ये चेंज होना चाहिए, तो लोकसभा के ऊपर है उस बात को माने या नहीं माने, और दोबारा चेंज करे या नहीं करे, दोबारा राज्यसभा को दिखाएगा भी नहीं हमने कि चेंज किया है कि नहीं किया। प्रेसिडेंट के पास जाएगा, प्रेसिडेंट भी मनी बिल को नहीं रोक सकते, देश का बजट है वो, ठीक। तो लोकसभा प्रोसीड कर जाएगा उस बिल के साथ, राज्यसभा के रिकमेंडेशन को मानना या ना मानना लोकसभा के ऊपर है। राष्ट्रपति भी मनी बिल को रोक नहीं सकते। क्विट इंडिया मूवमेंट के बारे में क्या बात सही नहीं है? इसमें दो स्टेटमेंट में दिक्कत है, दो स्टेटमेंट में दिक्कत है इसमें। क्विट इंडिया मूवमेंट के बारे में नॉट करेक्ट, ये क्वेश्चन चलो मैं बता देता हूं आपको, मैं क्यों इसको कह रहा हूं कि दो स्टेटमेंट में गलती है। क्वेश्चन कह रहा है इनकरेक्ट बताना है। पहला ही कह रहा है कि ये नॉन वायलेंट मूवमेंट था, ये गलत स्टेटमेंट है। Most violent movement Indian freedom struggle में यही था, तो पहला स्टेटमेंट भी गलत है। क्विट इंडिया मूवमेंट सबसे वायलेंट मूवमेंट रहा है भारत के इतिहास में, नॉन वायलेंट नहीं था। मोस्ट वायलेंट मूवमेंट, सबसे ज्यादा वायलेंस किसी मूवमेंट में हुआ तो वो भारत छोड़ो आंदोलन 1942। गांधी जी इसको लीड कर रहे थे, ये बात भी गलत है। ये बात भी गलत इसलिए है क्योंकि इस मूवमेंट के शुरू होने के बाद जितने बड़े नेता थे सब अरेस्ट हो गए थे, कोई मेन लीडर था ही नहीं इसमें। क्विट इंडिया मूवमेंट के लिए हमने कहा था ये लीडरलेस मूवमेंट था, और नए नए यूथ लीडर निकल के सामने आए जिनको कहा गया था आजाद दस्ता। राम मनोहर लोहिया, अरुणा आसफ अली, जेपी, ये लोग लीडर बने थे। तो नॉन वायलेंट मूवमेंट था, ये भी गलत, और गांधी जी लीड कर रहे थे, ये भी गलत। गांधी जी लीड नहीं कर रहे थे क्योंकि सारे बड़े नेता अरेस्ट हो गए थे एक रात पहले ही, ठीक है। नए नए लीडर इसमें सामने आए जिनको कहा जाता है आजाद दस्ता। उनके लीडर कौन थे? राम मनोहर लोहिया, अरुणा आसफ अली, जेपी, ये सब नेता नए नए युवा <coughs> युवा नेता उभर के सामने आए। तो इसके आंसर में ए और बी दोनों गलत है, इनकरेक्ट ही पूछा गया है। नॉट करेक्ट वाला ना क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा करो, हड़बड़ी में नहीं। कई बार क्वेश्चन में नॉट करेक्ट पूछता है, हड़बड़ी में हम करेक्ट कर देते हैं। जब भी क्वेश्चन आए कितना ही आसान हो, दो बार रीड जरूर करना है। Usha Mehta quit India movement के दौरान बॉम्बे से चलाया करती थी all India Congress radio, Ram Manohar Lohia की मदद से। All India Congress radio quit India movement के दौरान बॉम्बे से कौन चलाया करती थी? उषा मेहता। उनके साथ में राम मनोहर लोहिया सपोर्ट करते थे। बॉम्बे से चलता था, उसको बैन कर दिया गया था, ठीक।
साइमन कमीशन एजिटेशन का कारण क्या था? क्यों भारत के लोग विरोध कर रहे थे साइमन कमीशन की जो रिपोर्ट भारत आ रही थी? क्यों साइमन कमीशन का विरोध किया गया था भारत में? साइमन गो बैक के नारे क्यों लगाए गए थे? यहीं पर स्कॉट सुपरिटेंडेंट था, पुलिस सुपरिटेंडेंट स्कॉट, लाठीचार्ज के ऑर्डर दिए थे जिसमें डेथ हो गई थी लाजपत राय की, और स्कॉट को ही मारना चाहते थे भगत सिंह और उनके साथी, गलती से सॉन्डर्स की हत्या कर दी थी। लाला लाजपत राय ने जब लाठीचार्ज उन पे हुआ तो उन्होंने क्या कहा था स्टेटमेंट, मेरे ऊपर बरसाई गई हर एक लाठी ब्रिटिश ताबूत में एक एक कील साबित होगी भविष्य में। हर एक लाठी जो मेरे पे चलाई गई वो एक एक nail, nail in the coffin, उनके ताबूत में एक एक नील साबित होगा। तो एंटी साइमन कमीशन एजिटेशन चला था, उस पर विरोध था क्यों? विरोध था कि, और जॉन साइमन चेयरमैन था इस कमीशन का, जॉन साइमन के नाम पर ही साइमन कमीशन बोलते हैं। अ, इसमें इनका विरोध ये था कि इस ग्रुप में, इस कमीशन में सेवन मेंबर थे और सारे के सारे अंग्रेज थे, कोई भी इंडियन नहीं था। सारे के सारे अंग्रेज थे इसमें, कोई भी इंडियन नहीं था। ये इनका विरोध था कि कोई इंडियन नहीं है तो ये हमारे फेवर में कैसे बनेगी रिपोर्ट। और साइमन कमीशन गठित किया क्यों गया था? हर टेन टेन ईयर में रिफॉर्म एक्ट आता था, काउंसिल एक्ट आता था। 1909 में एक रिफॉर्म एक्ट आया, 1919 में आया, फिर इसके बाद 1929 में आना था। 1929 में आना था तो 1927 में साइमन कमीशन का अनाउंसमेंट हुआ था कि टू ईयर के बाद जो अगला रिफॉर्म एक्ट लाना है उसकी तैयारी शुरू हो जाए। तो 1927 में साइमन कमीशन अनाउंसमेंट हो गई थी और 1929 में जो एक्ट आना है, रिफॉर्म आना है, उसकी तैयारी करो। तो इंडिया को दिक्कत ये नहीं थी कि 1929 में रिफॉर्म एक्ट लाना है, उनको प्रॉब्लम थी कि 1927 में इस रिफॉर्म एक्ट को लाने के लिए जो टीम बनाए हो कि जो जो चीजें इसमें डाली जाएँगी उसकी टीम आपने बना दी और उसमें सेवन मेंबर है, कोई इंडियन नहीं, तो ये हमारे हित में नहीं सोचेंगे। 1928 तक आते आते विरोध शुरू हो गया था। लाहौर में लाला लाजपत राय उसको लीड कर रहे थे। तो 1929 में जो रिफॉर्म एक्ट आना था उसकी तैयारी थी साइमन कमीशन ने। अगले साल तक आते आते 1928 तक आते आते विरोध बढ़ गया इसका बहुत, साइमन गो बैक के नारे लगने लगे क्योंकि 1929 में अदरवाइज ये लागू हो जाती बात। तो इस पर रोक लगाने के लिए विरोध किया गया था। इसी लाठी चार्ज में डेथ हुई थी लाजपत राय की। तो यही विरोध था, साइमन कमीशन का विरोध किया गया कि कोई इंडियन नहीं है तो हमें भरोसा नहीं है कि तुम हमारे हित में कुछ काम करोगे, इसलिए इसका विरोध हुआ था। There was no Indian member in the Simon Commission. आपके साइमन आयोग में कोई भारतीय को आपने शामिल नहीं किया, तो हम नहीं भरोसा करते कि हमारे हित में आप कुछ करेंगे। इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी क्या है और ये किसके समय में हुई थी, बताओ जरा। पहले पढ़ो ठीक से, ठीक से पढ़ो, हड़बड़ी में नहीं।
कई लोग हैं जिनके बहुत मैसेज आते थे नवंबर में, मिड दिसंबर में, सर ये सब्जेक्ट कब होगा, ये सब्जेक्ट कब, नजर ही नहीं आ रहे हैं मुझे लाइव में। जो लोग आंसर कर रहे हैं वो दिख रहे हैं, कई लोग जो बड़ा परेशान थे सिलेबस को लेकर वो दिख ही नहीं रहे हैं मुझे, जबकि पेपर के इतना पहले सिलेबस हो गया है, जब क्वेश्चन करवा रहे हैं तो एक नहीं दिख रहा है इसमें। तो कुछ लोगों की आदत होती है, लग रहा है कॉलेज एग्जाम दे रहे हैं कि सिलेबस पूरा कर लो बस, क्वेश्चन मत करो, पढ़ो मत, बस सिलेबस से मतलब है, सजा के कॉपी रख लो और टीचर का काम पूरा हुआ उस पर स्टैंप लगा दो, बस टीचर ने अपना काम पूरा कर दिया। कई लोग परेशान थे अक्टूबर में, नवंबर में, सबका पूरा होगा, एक भी दिख नहीं रहे मुझे लाइव में। और सबसे मेन चीज क्वेश्चन है, उसमें रिवीजन भी होगी और कई सारी चीजें याद आएंगी। कुछ लोगों के जेन्युइन कंसर्न होंगे, बिजी होंगे, सारे थोड़ी बिजी हैं। इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी क्या थी? अरे इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी ये थी कि इंडियन जजेस जो हैं वो भी काबिल लोग हैं, वो भी काबिल लोग हैं। तो ब्रिटेन को रिपन ने भेजा था प्रस्ताव। रिपन कब से कब तक था? रिपन जिसको हम जेंटलमैन गवर्नर जनरल बोलते हैं, लिटन के बाद आया था ना। लिटन कौन था? जिसने पहला दिल्ली दरबार कराया था और देश में अकाल था। क्वीन विक्टोरिया को इनवाइट किया था लिटन ने। तीन दिल्ली दरबार हुए इतिहास में, पहला लिटन 1877 में कराया था, जो रिपन के पहले था, बड़ा क्रूअल था। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आपने पढ़ा था वहां पर, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट एक कानून बना दिया था कि कोई इंडियन लैंग्वेज न्यूज़पेपर अगर कुछ भी छापता है हमारे खिलाफ तो उससे जुड़े सब लोगों को जेल में डाल देंगे, पेपर को बैन कर देंगे। लिटन क्रूअल था। उसके बाद आया रिपन, तो अंग्रेज भी क्या करते थे, एक को भेजते थे स्ट्रिक्ट, एक को सॉफ्ट, एक को स्ट्रिक्ट सॉफ्ट। लगातार स्ट्रिक्ट लोग भेजे जाएंगे तो लोग भड़क जाएंगे यहाँ। तो बड़े चालाक लोग थे। लिटन था क्रूअल स्ट्रिक्ट, रिपन था सॉफ्ट जेंटलमैन। रिपन इंडिया के वेलफेयर की बातें करता था, तो लोगों को लगता था भाई ये तो बड़ा अच्छा जेंटलमैन गवर्नर जनरल है। ये अंग्रेजों की नीति थी, एक को भेजो गड़बड़, एक को सही, फिर ऐसे करते रहो ताकि लोग ट्रैप में फंस जाएं। लगातार स्ट्रिक्ट भेजोगे तो भड़क जाएंगे लोग। तो रिपन 1880 से 84 पहली सफल जनगणना, सेंसस सबसे पहले अटेम्प्ट किया था मेयो ने 1872 में, पर वो सफल नहीं था। 1872 में पहली जनगणना का प्रयास हुआ था, वो अनसक्सेसफुल था। पहला सक्सेसफुल सेंसस ये कराया था रिपन ने, पहली सफल जनगणना रिपन ने कराई थी। पहला सक्सेसफुल सेंसस रिपन ने कराया था, 1881 में कराया था। Father of local self government भी इसी को कहते हैं, father of local self government.
अब मेरा सवाल ये था, इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी क्या था? रिपन ने ब्रिटेन को भेजा था प्रस्ताव कि इंडियन जजेस को भी ये मौका मिलना चाहिए कि यूरोपियन के मामलों में वो फै-, फैसला दे सकते हैं। यूरोपियन केसेस में इंडियन जजेस भी निर्णय दे सकते हैं, न्याय कर सकते हैं। ब्रिटिश पार्लियामेंट ने रिजेक्ट कर दिया था इस बात को कि नहीं, इंडियन जजेस फैसला नहीं देंगे यूरोपियन मामले में, इस बात को रिजेक्ट कर दिया था। यही थी इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी। अब कहानी हमने बताई, ऑप्शन देखो कौन सा है, इसी वाला देखना जरा। Removal of disqualification imposed on the Indian magistrate with regard to the trial of the European, बिल्कुल ठीक बात है। यूरोपियन के मामलों को इंडियन जजेस डील करेंगे, रिपन ने प्रस्ताव भेजा, ब्रिटेन ने जिसको रिजेक्ट कर दिया। तो इंडियन आर्म्स वाला गलत, न्यूज़पेपर वाला तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट था, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लिटन लाया था और रिपन ने हटा दिया था। इसके पहले वाले ने लगाया इंडियन लैंग्वेज न्यूज़पेपर पे बैन और इसने हटा दिया था रिपन ने। बाकी ये मजिस्ट्रेट वाला जो है वो इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी बोलते हैं इसको। रॉलेट एक्ट, बोलो भाई क्या कानून था? जलियांवाला बाग की घटना। रॉलेट एक्ट का उद्देश्य क्या था? पहले ये दो पढ़ो फिर उसके आगे ऑप्शन देखें। रॉलेट एक्ट का उद्देश्य क्या था? रॉलेट एक्ट का उद्देश्य क्या था? ए और बी पढ़ लिया, जरा दो और देखो। Suppression of the Khilafat, imposition of restriction on freedom of the press. खिलाफत के बारे में था, प्रेस के बारे में था, या फिर ये इम्प्रिजनमेंट विदाउट ट्रायल था, ये इकोनॉमिक सपोर्ट वॉर एफर्ट के लिए था। बी आंसर है। रॉलेट एक्ट ये कहता था कि कोई भी व्यक्ति अगर कुछ भी सेडिशियस एक्टिविटी में पाया गया, मतलब हमारे अगेंस्ट, ब्रिटिशर के अगेंस्ट कुछ करता पाया गया, तो उसको रेगुलर कोर्ट के सामने जाने का अधिकार नहीं होगा, स्पेशल कोर्ट वगैरह होंगी, वहीं से सीधे जेल, और ना उसकी कोई सुनवाई, ना वो अपील कर सकता, कुछ नहीं। तो मोतीलाल नेहरू ने क्या कहा था इसको? नो वकील, नो दलील, नो अपील। मोतीलाल नेहरू ने इसी के लिए कहा था, नो वकील, नो दलील, नो अपील।
नो वकील, नो दलील, नो अपील। और गांधी जी ने क्या कहा था? हैबियस कॉर्पस का सप्रेशन है ये, हमारे शरीर के दमन की नीति है ये। हैबियस कॉर्पस, हमारा शरीर की जो आजादी है उसका दमन है ये, ये ऐसा लॉ है। तो रॉलेट एक्ट एक ऐसा नियम जिसमें कोई व्यक्ति अगर सेडिशियस एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, हमारे खिलाफ कोई द्रोह कर रहा है, कोई एंटी स्पीच दे रहा है, तो उसको सीधे जेल में डाल देंगे, रेगुलर कोर्ट के पास जाने का अधिकार नहीं होगा, स्पेशल कोर्ट के द्वारा सीधे भेज दिया जाएगा, अपील अपील वो नहीं कर सकता। मतलब imprisonment without trial and summary procedure for trial, सीधे जेल बिना रेगुलर ट्रायल हुए, जो प्रॉपर तरीका होता है जस्टिस का वो उसको नहीं मिलेगा। जो प्रॉपर तरीका होता है कि <clears throat> ये चेक हो कि वो कल्प्रिट है भी कि नहीं, क्राइम किया भी है कि नहीं, इतने मौके भी उसको नहीं मिल रहे हैं, सफिशिएंट चांस नहीं होंगे कि अपने आप को वो इनोसेंट प्रूव कर पाए। टेन डिग्री चैनल किसको किससे अलग करता है? टेन डिग्री चैनल किसको किससे अलग करता है? गांधी जी ने सत्याग्रह शुरू किया था ना, एंटी रॉलेट सत्याग्रह, रॉलेट एक्ट के खिलाफ ही शुरू हुआ था एंटी रॉलेट सत्याग्रह। जलियांवाला बाग की घटना हो गई तो गांधी जी ने उसको रोक दिया था, एंटी रॉलेट सत्याग्रह को। जलियांवाला बाग की घटना के बाद अंग्रेजों ने एक कमीशन बनाया था कि भाई जांच करो, इंक्वायरी करो कि एक्चुअली हुआ क्या जलियांवाला बाग में। वो कौन सी कमीशन थी? जलियांवाला बाग मैसेकर जो हुआ था उसके लिए अंग्रेजों ने इंक्वायरी के लिए एक कमीशन बनाई। कौन सी कमीशन थी? मरे थे दो हज़ार लोग, उस कमीशन ने कहा कि ओनली थ्री सेवेंटी नाइन लोग मरे हैं। Hunter commission, very good, Hunter commission बनी थी। और हंटर का एक जिक्र एटीन एटीज के आसपास भी आता है, वो किसके बारे में है? एक तो हंटर कमीशन जलियांवाला बाग की जांच के लिए कितने लोग मरे बताओ, और एक हंटर कमीशन पहले पढ़ाया था मैंने, वो किसके बारे में था? दो जगह नाम आता है हंटर, एक तो जलियांवाला बाग की घटना की जांच करो और दूसरा एक और हंटर कमीशन एजुकेशन के बारे में था। करेक्ट, एजुकेशन के बारे में, एजुकेशन के बारे में तीन नाम बताए थे, मैकॉले, वुड्स और हंटर। मैकॉले, वुड्स, हंटर। इसमें मैग्ना कार्टा ऑफ एजुकेशन किसको बोलते हैं? मैकॉले, वुड्स, हंटर, इन तीनों में मैग्ना कार्टा किसको कहते हैं? वुड्स को। किस साल की, किस साल की रिपोर्ट थी? 1854, वुड्स डिस्पैच 1854 का। तो टेन डिग्री चैनल अंडमान को निकोबार से अलग करता है, अंडमान के किस आइलैंड को और निकोबार के किस आइलैंड से जोड़ता है? अंडमान में तो कई सारे आइलैंड है, north Andaman, middle Andaman, south Andaman, little Andaman, Nicobar में भी कई सारे हैं। तो टेन डिग्री चैनल अंडमान और निकोबार को जोड़ता है, ये बात सही है। टेन डिग्री लैटिट्यूड है बेसिकली, ये अंडमान है, ये निकोबार है। टेन डिग्री अक्षांश यहां से गुजर रहा है, इसको इन दोनों की बाउंड्री मान लिया। पर अंडमान निकोबार कोई एक लैंड मास थोड़ी है, ये तो कई सारे आइलैंड है, आर्कीपिलागो है, आर्कीपिलागो मतलब ग्रुप ऑफ आइलैंड। तो अंडमान का यहाँ पर कौन सा आइलैंड है और निकोबार का कौन सा आइलैंड है जिसको एक्चुअल में ये बीच से गुजर रहा है जहाँ से। अंडमान निकोबार को अलग करता है, ये बात सही है, पर अंडमान निकोबार में भी पर्टिकुलर आइलैंड का नाम बताओ, कौन कौन से आइलैंड इसके क्लोज हैं जिन दोनों के बीच से गुजरता है। यहाँ पे है लिटिल अंडमान, लिटिल अंडमान, अंडमान का भी लिटिल अंडमान, और निकोबार की कैपिटल है कार निकोबार, कार निकोबार, इन दोनों के बीच है, लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच, लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच है 10 degree channel. Tropical rain forest अगर खत्म हो जाए तो वो तुरंत जल्दी ग्रो नहीं कर पाते, ये किस वजह से होता है? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट अगर खत्म हो जाए, जैसे अमेज़न के जंगल भी एक ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है, उतनी जल्दी वो वापस रिकवर नहीं कर पाएँगे, क्यों? उतनी तेजी से वो दोबारा ग्रो इतनी जल्दी नहीं कर पाएँगे, क्या रीजन है? इन्वायरमेंट में बताया हुआ इसका लॉजिक मैंने आपको, इन्वायरमेंट में इसका लॉजिक बताया था मैंने कि जंगलों को काट तो दोगे पर जंगल उतनी जल्दी ग्रो नहीं कर पाएँगे, क्या रीजन है? ए और बी ये हो गया, सी और डी देख लो जरा, इतनी जल्दी वो रिकवर नहीं कर पाएगा। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, रेन जहां बारिश ज्यादा होती है, बारिश ज्यादा होती है तो बहुत ज्यादा बारिश के कारण सॉइल में जो न्यूट्रिएंट है वो बह जाते हैं, इसीलिए ये जमीन खेती के लिए अच्छी नहीं होती। पर ट्री तो बहुत धीरे धीरे बहुत लंबे समय में ग्रो करता है, ट्री ग्रो कर जाते हैं, वहां फसल नहीं ग्रो करती। एग्रीकल्चर के लिए फॉरेस्ट की जमीन अच्छी नहीं मानी जाती क्योंकि बारिश वगैरह ज्यादा होने के कारण ऊपर के न्यूट्रिएंट सब बह जाते हैं, न्यूट्रिएंट वहां होते हैं कम। ट्री ग्रो कर जाएगा क्योंकि ट्री धीरे धीरे ग्रो करता है, लंबे समय टाइम में ग्रो करता है। तो रेन फॉरेस्ट की सॉइल न्यूट्रिएंट की कमी रहती है वहां, रेन फॉरेस्ट की सॉइल में न्यूट्रिएंट की कमी रहती है, ये बात सही है, ये ही दिया भी होगा इसमें। अब है अगला question, which of the following is the chief characteristic of mixed farming? बताओ भैया मिक्स्ड फार्मिंग क्या है? एक बता दो मिक्स्ड फार्मिंग और एक बताओ इंटरक्रॉपिंग, दो अलग अलग सवाल हैं। मिक्स्ड फार्मिंग का क्या मतलब है, मिक्स्ड इकोनॉमी का क्या मतलब है और इंटरक्रॉपिंग का क्या मतलब है? तीन सवाल है मेरे। सबसे पहले मिक्स्ड फार्मिंग क्या होता है? मिक्स्ड फार्मिंग शब्द ध्यान दो, मिक्स्ड फार्मिंग का मतलब होता है खेती और पशुपालन साथ साथ, agriculture plus animal husbandry, agriculture plus animal husbandry, इसको कहते हैं मिक्स्ड फार्मिंग। इंटरक्रॉपिंग का मतलब होता है दो अलग, दो या उससे ज्यादा क्रॉप को एक डेफिनेट पैटर्न में ग्रो करना। इंटरक्रॉपिंग का मतलब होता है दो या उससे ज्यादा क्रॉप, इंटरक्रॉपिंग बताया हुआ एनवायरनमेंट चाहे लिख, लिखना लिख लो। इंटरक्रॉपिंग का मतलब है टू और मोर क्रॉप एक डेफिनेट पैटर्न में लगाना, ताकि एक क्रॉप को काट भी लो तो भी दूसरी क्रॉप वहां पर रहे, सॉइल इरोजन को बचाए, सॉइल इरोजन को रोके। इंटरक्रॉपिंग सॉइल इरोजन को रोकने का एक तरीका है कि टू और मोर क्रॉप एक डेफिनेट पैटर्न में ग्रो करना, अगर एक क्रॉप को काट भी लोगे तो भी दूसरी क्रॉप रहेगी, सॉइल इरोजन को रोकेगी। और मिक्स्ड इकोनॉमी का मतलब होता है public private partnership, public sector private sector दोनों का योगदान जिसमें हो उसे कहते हैं mixed economy. Mixed economy, mixed economy का मतलब है public sector plus private sector, public sector plus private sector, यह है मिक्स्ड इकोनॉमी। तो ये है मिक्स्ड फार्मिंग, ये है मिक्स्ड इकोनॉमी और ये है इंटरक्रॉपिंग, अलग अलग चीजें तीनों। तो क्वेश्चन था मिक्स्ड फार्मिंग, देखो भाई खेती पशुपालन कहाँ कहाँ लिखा है, एनिमल एंड क्रॉप, ये रहा सी, एनिमल और क्रॉप एक साथ। लॉयन टेल मकाऊ, सिंह पुच्छी बंदर, ये भारत में कहाँ पाया जाता है? ज्योग्राफी का भी क्वेश्चन है, एनवायरनमेंट का भी क्वेश्चन है। हिस्ट्री आप लोगों में से किसी ने पूरा कर लिया है? लेक्चर वन से लेकर पूरा लास्ट तक, और गांधी, बुद्ध, महावीर स्वामी सबके लेक्चर पूरे किए हों। अभी जो हिस्ट्री मैंने खत्म किया था सत्ताईस तारीख को, किसी ने पूरा किया है उसको ए टू जेड कंप्लीट? अरे वन टू थ्री फोर पूछ रहा है कि multiple statement, only two only three मत लगाओ, मल्टीपल आंसर बनाओ। ए में बनाओ वन टू थ्री टू थ्री फोर, ऐसे क्वेश्चन। इनमें से कहां कहां पाया जाता है क्वेश्चन है, इनमें से कहां कहां पर है, ये क्वेश्चन है, मल्टीपल स्टेटमेंट वाला ये।
अरे बेटा सिंपल सा क्वेश्चन है, ये मैंने बताया था नीलगिरी में पाया जाता है, वेस्टर्न घाट में नीलगिरी क्षेत्र में पाया जाता है। नीलगिरी तीन राज्यों में है, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक। नीलगिरी में पाया जाता है, नीलगिरी तीन राज्यों में है, तीनों में है ये। इनमें भी सबसे ज्यादा पॉपुलेशन इसकी कहां पर है? साइलेंट वैली नेशनल पार्क। इनमें भी सबसे ज्यादा population Silent Valley National Park Kerala में। तो नीलगिरी में भी है, नीलगिरी में तीनों राज्यों में है। सबसे ज्यादा कहाँ है? साइलेंट वैली नेशनल पार्क। तो तीनों करेक्ट है। कहाँ कहाँ पाया जाता है? One two three all correct, one two three all correct. History मैंने पूछा किसी का पूरा हुआ कि नहीं, किसी ने भी जवाब नहीं दिया है अभी। If the interest rate is decrease in economy, interest rate ब्याज दर अगर कम हो जाए, मान लो बैंक से ब्याज दर कम हो जाएगी तो लोन आसानी से मिलेगा। अब जरा आंसर करो क्या लगाएं। इंटरेस्ट रेट अगर कम हो जाए तो उसके हिसाब से बताओ। हिस्ट्री किसी ने पूरा नहीं किया है अभी। अच्छा, इन्वायरमेंट किसी ने पूरा किया हो, एक से लेके लास्ट लेक्चर एनर्जी वगैरह पूरा पढ़ा हो, इन्वायरमेंट किसी का पूरा कंप्लीट हो, पूरा इन्वायरमेंट रेट, जबकि सी एस आई आर वाले बच्चे भी हैं इसमें। मैं यहाँ के लेक्चर बोल रहा हूँ प्रभात, आरोहन पे जो मैं पढ़ा रहा हूँ, आरोहन पे पूरा कवरेज किया हो। जितना मैंने आरोहन पे पढ़ाया है पिछले बैच में उतना नहीं होगा, क्योंकि वो स्पेसिफिक एक पर्टिकुलर एग्जाम के लिए थे। यहाँ कवरेज बहुत ज़्यादा है। यूट्यूब से पॉलिटी हो गया नीतीश, इन्वायरमेंट हो गया, पॉलिटी हो गया, अभी कंप्लीट कर रहे हैं, ठीक है। पॉलिटी में किसी को शिकायत, कोई दिक्कत? पॉलिटी में किसी को कोई समस्या, कोई दिक्कत कि कुछ कम पढ़ाया है या कुछ समझ नहीं आ रहा या खराब पढ़ाया तो खराब बोलो। मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि एक एक सब्जेक्ट जो हो, होते गए हैं आपके, वो आप मुझे बताएं। शिवम कह रहे हैं दिक्कत है पॉलिटी में, दिक्कत है शिवम? पॉलिटी जो मैंने पूरा कराया है आपने पूरा कर लिया? आरोहन पे जो पढ़ाया है मैंने, आरोहन पे जो मैंने पॉलिटी कराया है शिवम, पूरा हो गया कि नहीं हुआ?
अरे मैं पूरे सब्जेक्ट की वो बात कर रहा हूँ, तुम स्टेट इमरजेंसी की बात कर रहे हो, मैं पूरे सब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ। डाउट एक आध है वो तो मैं बता ही दूंगा तुमको, पूरे सब्जेक्ट की तो बात करो। अब क्वेश्चन वगैरह करवा रहे हो पता नहीं लग रहा टफ आ रहा है कि आसान है। If the interest rate is decrease in an economy, तुम सिंपल एक काम करना, अब मैंने तुमको जितने सब्जेक्ट करा दिए, एनवायरनमेंट पढ़ लिए, पॉलिटी पढ़ लिए, हिस्ट्री वगैरह कर लिए, लाइफ साइंस पढ़ लिए, किसी भी सब्जेक्ट की जीके करंट अफेयर इवन जितने भी कॉपी है किसी बच्चे से डिस्कस कर लेना जो तैयारी कर रहा हो, स्टेट पीसीएस सिविल सर्विसेज पहले से पढ़ रहा हो। और जरूर कुछ ना कुछ लोग आपके जानने में होंगे जो तैयारी कर रहे होंगे, कोई हाई फाई कोचिंग से कर रहे होंगे, कहीं लाख दो लाख फीस दे के भी कर रहे होंगे। तो सिर्फ अपने क्लास नोट्स या लेक्चर एक बार डिस्कस कर लेना, पूछना ये हमें पढ़ाया गया है और इतने टाइम में पढ़ाया गया है, इतना पढ़ाया गया है, तो वो आपको ज़्यादा बेटर बता देंगे कि कवरेज सही है, कम है, अच्छा है, बुरा है, वो ज़्यादा अच्छा बता देंगे। क्योंकि कई लोग आप लोग पहली बार पढ़ रहे होगे, पता नहीं चलेगा। या दूसरा तरीका है, पुराने पेपर लगाएंगे तब आपको पता चल जाएगा। क्योंकि मैं जो क्वेश्चन करवाऊंगा हो सकता है आपके दिमाग में आए कि सर तो वही क्वेश्चन करा रहे होंगे जो सर को पता होंगे, और मैं अभी बहुत सारे पेपर कराऊंगा, सिविल सिविल सब कराऊंगा। पर जो स्टूडेंट आपस में डिस्कस करके कॉन्फिडेंस उनको आता है, जब कोई तीसरा व्यक्ति बताता है कि सर बढ़िया कराया गया है, तब पता चलता है कि सही है कि नहीं। कई बार दिमाग में आता होगा सर जहां दो लाख फीस जाती होगी वहां बढ़िया पढ़ाया जाता होगा। कंटेंट वाइज तुम्हारा बहुत कंटेंट है, कंटेंट वाइज बहुत कंटेंट है, उतना रेडी तो करो। अब देखो इसमें क्या आंसर लगाएं, इंटरेस्ट रेट अगर कम हो जाएगा तो क्या सस्ता लोन वोन भी मिलेगा। It increase the investment expenditure in the economy, increase हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट में इंक्रीज हो जाएगा। भाई इंटरेस्ट अगर ये आपको सस्ता लोन वगैरह मिलेगा तो सेविंग वगैरह भी कुछ आप कर पाएंगे, बिजनेस ग्रो कर पाएंगे। It will increase the investment expenditure in the economy. ये वाला सही है, सी सी वाला करेक्ट है। स्टूडेंट हेल्थ कार्ड, ये पुराना क्वेश्चन है वैसे तो, कौन से स्टेट ने स्टूडेंट हेल्थ कार्ड रिलीज किया था, ये पुराना क्वेश्चन है, ये जम्मू कश्मीर की न्यूज थी, अब ये मतलब का नहीं है, अब ये मतलब का नहीं है। तालिबान अफगानिस्तान में जब पावर में आया, तालिबान जब अफगानिस्तान में पावर में आया तो UN Security Council has recently approved the resolution which country deal with Taliban. America Taliban के बीच डील हुई थी ना, अमेरिका ही तो हट गया था वहां से, सेना हटा दी थी अमेरिका ने ही अफगानिस्तान से सेना हटा दी थी ना अपनी, तो ये होगा अमेरिका से डील हुआ था इनका। अभी मैं कल परसों करंट अफेयर पढ़ा रहा तब भी मैंने नहीं कहा था, अमेरिका बीच में छोड़ के भाग गया अफगानिस्तान को, बर्बाद हो गया पूरा कंट्री। इलेक्ट्रिक बल्ब में कौन सा फिलामेंट यूज होता है और क्या चीज का बना होता है और क्यों इससे बनाते हैं? फिलामेंट किसका बना होता है और क्यों इससे बनाया जाता है?
ये तो मालूम है कि फिलामेंट क्या होता है, पर अगला क्वेश्चन मेरा ये है कि इससे ही क्यों बनाते हैं, ये सवाल आता है। डी तो काफी लोग लिख रहे हो, पूरा बताओ। Very good, melting point high, correct. Melting point main point तो वही मेल्टिंग पॉइंट। रेजिस्टेंस वाला फैक्टर भी बताया था मैंने फिजिक्स में, फिजिक्स केमिस्ट्री में रेजिस्टेंस वाला पॉइंट भी लिखवाया था, और हाई मेल्टिंग पॉइंट तो होता ही है, टंगस्टन, करेक्ट। एक ये क्वेश्चन बताओ, इसमें से मैचिंग करना है कौन कहां पर है, मैचिंग का क्वेश्चन है कौन कहां पर है। Loktak lake, Namdapha, valley of flower. Loktak lake Manipur, Loktak lake है मणिपुर। वर्ल्ड में सिर्फ एक फ्लोटिंग नेशनल पार्क है यहीं पर, क्या नाम है उसका? वर्ल्ड में सिर्फ एक फ्लोट करता हुआ नेशनल पार्क है, वहां पे फ्लोटिंग आइलैंड है, उनको फुमदीस कहते हैं। फ्लोट करते हुए आइलैंड है, उनको फुमदीस कहते हैं। तो वर्ल्ड का सिर्फ एक फ्लोटिंग नेशनल पार्क, क्या नाम है? केबुलम जाओ नेशनल पार्क, वो यहीं पर है, Loktak lake Manipur. Keibul Lamjao national park, Loktak lake Manipur. Keibul Lamjao national park, Loktak lake Manipur. और यहीं पाया जाता है संगाई डियर, इसको डांसिंग डियर भी कहते हैं, संगाई डियर, हिरन, डांसिंग डियर भी कहते हैं। और फ्लोट करता हुआ जो वेजिटेशन है यहाँ पर उसको फुमदीस कहते हैं। एक सवाल और, जो हमारे यहाँ रामसर लिस्ट है वेटलैंड्स की, रामसर वेटलैंड्स की जो लिस्ट है हमारे यहाँ, रामसर कन्वेंशन बताया था वेटलैंड्स के बारे में है, रामसर कन्वेंशन ईरान में हुई थी। दो फरवरी वर्ल्ड वेटलैंड्स डे होता है, उसी दिन वो कन्वेंशन साइन हुई थी। क्वेश्चन मेरा ये है कि लोकटक लेक मणिपुर, यहीं पर केबुल लमजाओ नेशनल पार्क है, संगाई डियर या डांसिंग डियर यहाँ पाया जाता है। यहाँ पे जो फ्लोटिंग वेजिटेशन है उसको कहते हैं फुमदीज। सवाल ये है कि रामसर लिस्ट 75 से ज्यादा वाटर बॉडी इंडिया में रामसर लिस्ट में शामिल हो चुकी हैं अभी तक, 75 प्लस हो चुका है नंबर अभी तक जो रामसर लिस्ट में शामिल है, पढ़ाए हुए हैं। रुद्रसागर वेटलैंड, रेणुका वेटलैंड, बहुत सारे बताए हैं। क्या लोकटक भी उनमें है? करेक्ट है, लोकटक भी उसमें शामिल है। तो पहला सही है। नामदाफा नेशनल पार्क, नामदाफा मेघालय में नहीं है, अरुणाचल में है। नामदाफा अरुणाचल में स्थित है। और वैली ऑफ फ्लावर, फूलों की घाटी, ये पड़ता है चमोली जिला, Uttarakhand. Valley of flower Chamoli district Uttarakhand में है। नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर लाई करता है ये। बायोस्फीयर रिजर्व एक बड़ा एरिया होता है, उसमें कई नेशनल पार्क हो सकते हैं। तो valley of flower national park ये नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व का पार्ट है, चमोली जिला पड़ता है। नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व चमोली जिले में valley of flower national park. तो नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व बहुत बड़ा एरिया, उसके अंदर आता है valley of flower national park. इसमें कई नेशनल पार्क हैं, उसमें एक वैली ऑफ फ्लावर भी है और नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर। और इसी के पास है हेमकुंड साहिब गुरुद्वारा। हेमकुंड साहिब गुरुद्वारा भी यहीं पर है, उत्तराखंड। तो सिक्किम वाला पॉइंट गलत है, ये सिक्किम नहीं होगा, ये अरुणाचल होगा। तो one only, Loktak lake one only. ये पेपर मैं फोल्डर में डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन में दे भी रखा है मैंने। नामदाफा में पाई जाती है उड़ने वाली गिलहरी, सिविल सर्विसेज का क्वेश्चन है और पढ़ा के भेजा हुआ है। टेस्ट पेपर भी पुराना है, ये टेस्ट पेपर ही पहले बनाया था मैंने, ये फ्लाइंग स्क्विरल क्वेश्चन आया, टेस्ट सीरीज में भी दिया था मैंने, पढ़ाया भी है। एनवायरनमेंट में नामदाफा में पाई जाती है। उसके अलावा फ्लाइंग स्क्विरल वहां भी मिलती है पचमढ़ी में, मध्य प्रदेश में। ये बता दो भाई, चार बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी, बुद्ध जब नहीं रहे तो कैसे बुद्धिज्म चलेगा? चार बुद्धिस्ट काउंसिल कराई गई थी। फोर्थ वाली बुद्धिस्ट काउंसिल किसके समय में हुई थी और किसने कराई थी? Four Buddhist council, fourth Buddhist council कहां पर हुई और कौन राजा था, ये क्वेश्चन है। फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल किसके समय हुई और कहां पर? कश्मीर में हुई थी। राजा कौन था? फर्स्ट सेंचुरी एडी में हुई थी कश्मीर में। राजा था उस समय कनिष्क, राजा था कनिष्क। कश्मीर में हुई थी चौथी बुद्धिस्ट काउंसिल, कनिष्क राजा था। चारों काउंसिल यहाँ एक्सप्लेनेशन में लिख दिया है, किस किस काउंसिल में क्या हुआ था, एक्सप्लेनेशन में यहाँ लिख भी रखा है पूरा। ये मैंने बनाए थे, पूरे पूरे पेपर मैंने बनाए थे जिसमें क्वेश्चन आंसर एक्सप्लेनेशन सब प्रॉपर दे रखा है। बुद्धिज्म की तीन किताबें किताबें कहाँ पे बनी थी सब बताया हुआ है। फोर्थ काउंसिल कश्मीर में वासुमित्र मॉन्क थे उस समय, कनिष्क राजा था, वासुमित्र मॉन्क चेयरपर्सन थे काउंसिल के। सेफ्टी वॉल की थ्योरी इसमें से किसकी दी हुई?
कि कांग्रेस की स्थापना अंग्रेजों ने अपने हित के लिए की है कि यहाँ से कोई प्रोटेस्ट ना कर पाए, यहीं के लोगों की पार्टी रहेगी ताकि यहाँ के लोगों को दबा लेगी, वहाँ के लोगों को दबा लेगी और हमारी तरफ हमारे खिलाफ विरोध नहीं होंगे। सेफ्टी वॉल का सिद्धांत लाला लाजपत राय इसी थ्योरी को मानते थे। सेफ्टी वॉल का सिद्धांत कि अंग्रेजों ने कांग्रेस को अपने फायदे के लिए बनाया था, ए ओ ह्यूम उसका फाउंडर था, लाला लाजपत राय इसको मानते थे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ ये बात सही है या गलत है, कांग्रेस को लेकर अलग अलग थ्योरी है, उसमें एक थ्योरी सेफ्टी वॉल थ्योरी है कि अंग्रेजों ने अपने फायदे के लिए बनाई थी। न्यूट्रिशन प्रोसेस में लाइफ साइंस का क्वेश्चन, डाइजेशन का जो पूरा प्रोसेस है उसमें क्या क्या स्टेजेस होती हैं, क्या क्या स्टेजेस होते हैं। एलिमेंट्री कैनाल का क्या मतलब होता है, माउथ से लेके एनस तक पूरा रूट, जहां जहां खाना जाता है और क्या क्या होता है फिर उसका। माउथ से एनस तक पूरा वो रूट जहां जहां खाना मूव करता है, कौन सी चीज कहाँ डाइजेस्ट होती है। माउथ में कार्बोहाइड्रेट, एंजाइम का नाम क्या था, सलाइवरी अमाइलेज या उसको टाइलिन भी कहते हैं। फिर स्टमक में जाता है, फिर स्टमक में कौन था, पेप्सिन, प्रोटीन को ब्रेक करता है। फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में ट्रिप्सिन और लाइपेज, और लीवर से वो गॉल ब्लैडर से बाइल जूस आता है, सब बताया था। स्टेजेस क्या क्या है वो बताना है। क्वेश्चन सारे हैं, कौन सी चीज कहाँ डाइजेस्ट होती है, कौन सा एंजाइम कहाँ पर एक्ट करता है, किसको ब्रेक करता है, और स्टेजेस क्या क्या है। सबसे पहले होता है इंजेशन। इंजेशन का मतलब मतलब खाना इंटेक करना। इंजेशन का मतलब है खाना इंटेक करना। इंजेशन के बाद आता है कॉम्प्लेक्स चीज को सिंपल में ब्रेक करना, इसको बोलते हैं डाइजेशन। एंजाइम का रोल ये है कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस को सिंपल में ब्रेक करना। डाइजेशन का मतलब ही है breakdown of complex substance into simpler one. जैसे कार्बोहाइड्रेट में आपने कार्बोहाइड्रेट में आपने जैसे मान लो स्टार्च खाया, स्टार्च को माल्टोज में ब्रेक करना, फर्दर ग्लूकोज में ब्रेक करना। प्रोटीन खाया तो उसको ब्रेक करके अमीनो एसिड बदलना, फैट खाया उसको ब्रेक करके फैटी एसिड ग्लाइसरोल में तोड़ना। डाइजेशन का मतलब है कॉम्प्लेक्स को सिंपल में तोड़ना। तो इसके बाद आता है डाइजेशन। अब आपने सिंपल में ब्रेक कर दिया, उसके बाद बॉडी को वो सिंपल चीज चाहिए, तभी तो बॉडी में अलग अलग चीजें बनेंगी। बॉडी को नीड है ना उन चीजों की अलग अलग प्रोसेस को करने के लिए। तो फिर आता है एब्जॉर्प्शन, फिर आता है एसिमिलेशन, और इसके बाद होता है इजेशन का मतलब एक्सक्रीट करना, बॉडी से वेस्ट को बाहर कर देना। तो पहले इंटेक, फिर ब्रेकडाउन, फिर एब्जॉर्ब, फिर एसिमिलेट, फिर इजेशन, ये बनेगा। डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन, एसिमिलेशन, इजेशन, ये बनेगा। B, digestion, absorption, assimilation, egestion. Life science में डाइजेशन का टॉपिक है, ये पढ़ाया हुआ है।
Whether a member of Lok Sabha has become subject to disqualification. Disqualification मैंने आपको पढ़ा रखे हैं, ये लोकसभा मेंबर डिस्क्वालिफिकेशन एक्सप्लेनेशन में लिख रखे हैं, एक बार इसको रीड करना। कौन कौन से ग्राउंड हैं डिस्क्वालीफाई करने के, सब लिख रखे हैं यहाँ पर, ये एक बार रीड कर लेना। अगला क्वेश्चन, एक टर्म है बायोफोर्टिफिकेशन, जरा ये बताओ बायोफोर्टिफिकेशन का क्या अर्थ है। जैसे मैं एग्जांपल दूं आपको, फोर्टिफाइड आटा, कई चीजें आप खरीदते हैं उस पर लिखा रहता है फोर्टिफाइड, फोर्टिफिकेशन का क्या मतलब हुआ? अगर ये फोर्टिफिकेशन वर्ड बस समझ आ जाए तो बन गई बात। जैसे मैं आपसे कहूं कि चावल है, अब चावल के अंदर आयरन नहीं है या विटामिन ए नहीं है, उसके अंदर ये चीज मिक्स कर दी जाए, टेक्नोलॉजी के माध्यम से उससे रिच कर दिया जाए, तो न्यूट्रिएंट क्वालिटी को बढ़ाना, न्यूट्री क्रॉप्स वगैरह में न्यूट्रिशनल वैल्यू को इंप्रूव करना, breeding crops to increase their nutritional value. जैसे छत्तीसगढ़ में गोल्डन राइस वगैरह कल्टीवेशन को बढ़ावा मिला, विटामिन ए, आयरन, ये सब चीजें डाली जाएं, बीमारियां जिससे दूर हो पाएंगी, लोगों में डेफिशिएंसी है मिनरल्स वगैरह की, विटामिन की, वो मिल पाएगा। तो गोल्डन राइस एक एग्जाम्पल हो गया। तो न्यूट्रिशनल वैल्यू को बढ़ाना, क्रॉप्स के अंदर न्यूट्रिशनल वैल्यू को बढ़ाना, टेक्नोलॉजी वगैरह का यूज करना कि चावल में जनरली आयरन नहीं है तो कैसे इंड्यूस कर दिया जाए, डाल दिया जाए उसमें टेक्नोलॉजी की मदद से। तो गोल्डन राइस उसका एग्जाम्पल है। अब इंडिया में जो बीमारियां हैं, बॉडी ग्रो नहीं कर रही, मिनरल्स की कमी, इन सब तरीकों के माध्यम से उसको इंप्रूव कर सकते हैं। मनी बिल के बारे में क्या सही नहीं है, बोलो। मनी बिल के बारे में नॉट करेक्ट, मनी बिल के बारे में क्या स्टेटमेंट सही नहीं है? Which of the following statement related to money bill is not correct? <coughs> Money bill पहले राज्यसभा में नहीं आता, ये बात करेक्ट है, हमें नॉट करेक्ट बताना है। पहले राज्यसभा में नहीं आता, काउंसिल ऑफ स्टेट मतलब राज्यसभा, पहले इसमें नहीं आता, ये बात ट्रू है। कोई अगर मनी बिल पे क्वेश्चन आ जाए तो स्पीकर का निर्णय फाइनल होता है कि कोई बिल मनी बिल है कि नहीं, बिल्कुल सही बात है। मनी बिल के ऊपर डेडलॉक होने की स्थिति में ज्वाइंट सिटिंग बुलाई जाती है, ज्वाइंट सिटिंग कभी मनी बिल पर नहीं होती, मनी बिल पर ज्वाइंट सिटिंग कभी नहीं होती, ठीक है। मनी बिल पर ज्वाइंट सिटिंग नहीं होती। डेडलॉक अगर हो जाए मनी बिल पर तो ज्वाइंट सिटिंग का कोई प्रावधान मनी बिल पर नहीं होता। और मनी बिल प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन पर शुरू होता है। बाकी सारी बातें सही हैं, सी वाला गलत है। ज्वाइंट सिटिंग का मनी बिल पे कोई प्रावधान नहीं है।
डायमंड रिंग, गॉड्स आई या बेली बीड, साइंस टेक में जीके करंट अफेयर में पढ़ाया था हमने। स्पेस के बारे में, डिफेंस के बारे में ये हमने जीके एंड करंट अफेयर में पढ़ाया हुआ है। Diamond ring, god eye, belly bead, ये किसके फीचर है, कहां पर देखने को मिलता है ये? ये जो भी टर्म आप सुन रहे हो किसमें देखने को मिलते हैं? होता क्या है, सन को ऐसे मून कवर कर लेता है, सूर्य ग्रहण लग जाता है पूरी तरीके से, और किनारे किनारे की जो बाउंड्री है वो चमकती है, हीरे की अंगूठी की तरह दिखता है। ये पूर्ण सूर्य ग्रहण जब होता है तब ये इमेज बनती है। पूर्ण सूर्य ग्रहण सोलर एक्लिप्स में सन के पूरी तरह से कवर कर लेता है मून, और किनारे किनारे की जो आउटलाइन है वो चमकती है हीरे की अंगूठी की तरह। उसको डायमंड रिंग, गॉड्स आई या बेली बीट्स के नाम से जानते हैं। सोलर एक्लिप्स में ऐसा देखने को मिलता है। नेचुरल गैस में क्या क्या चीजें होंगी, नेचुरल गैस में बताया हुआ है मैंने। मेनली क्या होता है, मेनली होता है मीथेन। नेचुरल गैस 70% से ज्यादा मीथेन है, मीथेन, प्रोपेन, इथेन, ये सब है। तो methane and higher hydrocarbons, natural gas में मीथेन और भी हाइड्रोकार्बन होते हैं। इसमें से फूड प्रिजर्वेटिव कौन है? अभी फिर किसी एग्जाम में आया था सेम क्वेश्चन, टेस्ट में भी आप लोगों को दिया हुआ था, अभी फिर किसी एग्जाम में पूछा है, CGPDTM में शायद आया था ये सोडियम बेंजोएट वाला। सोडियम बेंजोएट फूड प्रिजर्वेटिव है। इसके अलावा सोडियम मेटाबाइसल्फाइट, लाइफ साइंस में कई सारे बताए थे मैंने, मेटाबाइसल्फाइट ये भी एक फूड प्रिजर्वेटिव है। चिप्स के पैकेट में नाइट्रोजन भरी जाती है, वो भी एक फूड प्रिजर्वेटिव है। चिप्स के बैग में नाइट्रोजन भरी जाती है, वो भी फूड प्रिजर्वेटिव है। अचार वगैरह बनाने में ऑयल का इस्तेमाल करते हैं, वो भी एक फूड प्रिजर्वेटिव है। फूड प्रिजर्वेटिव कई तरह के होते हैं, सिरका वगैरह डाला जाता है कई चीजों में, वो भी एक फूड प्रिजर्वेटिव है। तो नाइट्रोजन है, सोडियम मेटाबाइसल्फाइट है, ऑयल है, उसके अलावा एसिटिक एसिड मतलब विनेगर, सिरका, वो भी एक फूड प्रिजर्वेटिव है। तो कई सारे होते हैं। सोडियम बेंजोएट, सोडियम मेटाबाइसल्फाइट, ये मेनली याद रखिए। जैम, स्क्वैश, इन चीजों में डाले जाते हैं ये। कार्बोनेटेड ड्रिंक्स में भी, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स जो होती हैं, कार्बोनिक एसिड। अब देखो ये क्वेश्चन आया था किसी एग्जाम में भी, एक्सप्लेनेशन में लिख रखा है साफ साफ, कार्बोनेटेड ड्रिंक में कौन सा एसिड, कार्बोनिक एसिड, यहाँ लिख रखा है सीधा सीधा क्वेश्चन, यही पूछा था अभी एक एग्जाम में। एक्सप्लेनेशन मेरे ही बनाए हुए हैं सारे ये, किसमें किसमें क्या क्या प्रिजर्वेटिव डालते हैं सब लिख रखे हैं, देखो लाइन से। इसमें से कौन है जो प्लांट सेल एनिमल सेल दोनों में मिलता है? कौन कौन सी चीज इसमें से प्लांट सेल एनिमल सेल दोनों में मिलता है? अभी ये क्वेश्चन सिविल सर्विसेज में आया था कुछ टाइम पहले, सेम क्वेश्चन सिविल सर्विसेज में पूछा था अभी, उससे पहले ये NDA CDS में किसी में आया था, सेम कॉपी किया था। सॉल्ट भी प्रिजर्वेटिव होता है नीतीश, सॉल्ट शुगर भी जो डाली जाती है कई चीजों में वो भी प्रिजर्वेटिव होती है।
सेल मेम्ब्रेन, देखो सेल वॉल तो एनिमल में होता नहीं, पहले तो सेल वॉल को हटा दो, सेल वॉल एनिमल सेल में नहीं होती, प्लांट सेल में होती है, बैक्टीरिया में होती है, एनिमल सेल में नहीं होती, प्रोटोजोआ में नहीं होती सेल वॉल। तो सेल वॉल तो होता नहीं एनिमल सेल में या प्रोटोजोआ में। प्लांट एनिमल दोनों में सेल मेम्ब्रेन तो सब में होगी, सेल मेम्ब्रेन को ही प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं। क्लोरोप्लास्ट का काम है फोटोसिंथेसिस, तो एनिमल में तो फोटोसिंथेसिस होगा नहीं, ये एनिमल में नहीं होता। साइटोप्लाज्म, सेल के अंदर जो फ्लूइड है साइटोप्लाज्म, न्यूक्लियस के अंदर वाला न्यूक्लियोप्लाज्म, बाहर वाला फ्लूइड साइटोप्लाज्म न्यूक्लियस में। चैप्टर टू लाइफ साइंस का पढ़ाया हुआ है, न्यूक्लियस होगा, सी आंसर होगा। सेल मेम्ब्रेन, साइटोप्लाज्म, न्यूक्लियस, ये प्लांट सेल एनिमल सेल दोनों में है। बगास, शुगर, शुगर केन से शुगर जब बनाई जाती है, कई सारे उसमें कई चीजें निकलती हैं, उसमें से बगास भी मिलता है। बगास का इस्तेमाल कहाँ करते हैं? बगास का मल्टीपल यूज है, इलेक्ट्रिसिटी बनाने में भी, गत्ता बनाने में, पेपर बनाने में, बहुत चीजों में यूज होता है बगास का। तो बगास शुगर इंडस्ट्री का ही एक प्रोडक्ट है। पेपर और पल्प, पल्प मतलब गत्ता, paper and pulp, paper and pulp, pulp का मतलब गत्ता, इलेक्ट्रिसिटी वगैरह में भी यूज करते हैं, ये लिखा होगा नीचे, ये रहा ना, हीट, एनर्जी, इलेक्ट्रिसिटी, बगास का इन सब में इस्तेमाल है, बिल्डिंग मटेरियल, और मेन इस्तेमाल पेपर एंड पल्प में भी होता है। ठीक है, चलो बारह तक क्वेश्चन हो गए, अब इसके आगे कहानी देखेंगे कल। तो जो क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ ये पीडीएफ फोल्डर में लेक्चर और लेक्चर के साथ ही पीडीएफ, एक प्रैक्टिस क्वेश्चन करके एक फोल्डर बना दूंगा मैं आपके सबके बैच में, जितने वीडियो और जितने क्वेश्चन वो आपको फोल्डर में मिलते जाएंगे। अभी कल भी सात बजे रखेंगे, कुछ बच्चे क्योंकि ऑफिस वाले हैं, कोई बिजी है कहीं, तो सेवन पी एम रखा है सिक्स थर्टी की बजाय, कल भी सात बजे होगा ये, ठीक है। अब क्वेश्चन के ज़्यादा सेशन होंगे और सी एस आई आर के थोड़े से टॉपिक रह रहे हैं उनको कराना है। बाकी सी एस आई आर वालों को भी मैं यही कह रहा हूँ, इतना कंटेंट पढ़ा दिया है, मैं पूछ रहा हूँ इतने सब्जेक्ट हो गए, कोई जवाब नहीं दे रहा है। इसका मतलब कई सब्जेक्ट आपके रेडी नहीं हुए हैं। दो ही महीने की तैयारी में आपको पूरा रेडी करना है। मेरे एंड से एक बच्चा क्योंकि कह रहा था सर ये टॉपिक भी होगा कि नहीं, मेरे एंड से टॉपिक ऑलरेडी हो चुके हैं, थोड़ा बहुत ही बचा हुआ है, हार्डली दो तीन क्लास में खत्म हो जाएगा, ज्यादा कुछ नहीं है, पर जितना हो चुका है वो पूरा कैसे करोगे वो देखो। मैं तो क्वेश्चन भी क्वेश्चन भी शुरू कर स्टार्ट कर दिए मैंने, और कई लोग अभी रेडी नहीं कर पाए हो। एपीएस सेवन पी एम पे रखेंगे क्योंकि मेरे को मेरा अपना टाइम भी देखना है मुझे। सेवन पी एम रहेगा क्वेश्चन का, कल भी सात बजे है। Thank you class, good night, thank you all.